Welcome my dear students, यहाँ पर आपके लिए hydrocarbons के ऊपर जो है मैं लेक्चर लेके आ गया हूँ और ये अपने आप में एक ऐसा चैप्टर है जो कि काफ़ी सारे थ्योरेटिकल पॉइंट्स को कैरी करता है, तो इसको हम दो पार्ट्स में करेंगे। आज हम करने वाले हैं यहाँ पर एल्केन्स और एल्कीन्स का डिस्कशन। इंडेक्स के अंदर हमारे पास बच्चों एल्काइंस और एराइल जो अपने पास कंपाउंड्स होते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड्स, उनका डिस्कशन करेंगे। So very welcome all of you. आप यहाँ पर जल्दी से जो है अपना पेन और पेपर लेके बैठ जाइए, ध्यान से सुनते रहिए सारे पॉइंट्स और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट डाउन करिए। आपका यहाँ पर ये जो चैप्टर है वो हम बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर कवर करने वाले हैं। Without wasting any time let's start with this. तो सबसे पहले बच्चों हम यहाँ पर ये सारे के सारे टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं। एल्केन्स, एल्कीन्स आज का हमारा टॉपिक होने वाला है। Let's start with alkanes. Alkanes और एल्कीन्स जो है उसका बेसिक आइडिया हम जो है जूनियर क्लास के अंदर भी लेके चलते हैं कि भाई हमारे पास छोटे मॉलिक्यूल जैसे मीथेन है, ईथेन है, ये हमारे डेली लाइफ के लिए भी जो है इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये फ्यूल की तरह काम आते हैं। तो ये बच्चों हमारे पास जो मॉलिक्यूल होते हैं एल्केन्स, कैसे मॉलिक्यूल होते हैं, इनमें कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं और इनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है वो एक जनरल पैटर्न के अंदर लिखा जा सकता है, जिसको आप कैसे लिखेंगे, यहां पर हम लिखेंगे C N H two N plus two. और ये कहां पर एप्लीकेबल होता है बच्चों, ये आपके पास ऐसे ओपन चेन जो कंपाउंड होते हैं उन पे तो एप्लीकेबल होता है। ओपन चेन मतलब ऐसे लीनियर फैशन में आपको यहां पर दिख रहे हैं, बट हमारे पास ये वाले जो hydrocarbons हैं वो साइक्लिक फॉर्म में भी मिल सकते हैं। आप साइक्लिक फॉर्म में देख सकते हो, यहाँ पर आपके तीन कार्बन इस तरीके से बॉन्डेड हैं, इसको हम साइक्लोप्रोपेन बोलेंगे। और इस केस में आपका फॉर्मूला जो रहेगा वो सी एन एच टू एन जो है वो रहने वाला है। ठीक है, वैसे अपना C N H two N किसका जनरल फॉर्मूला बोला जाता है, एल्कीन्स का, बट ऑब्वियसली हमारे पास साइक्लिक जो एल्कीन्स होते हैं उनमें भी सेम चीज देखने को मिलेगी। सो आई होप ये पॉइंट तो जो है सबको यहाँ पर क्लियर होना चाहिए, कोई दिक्कत की बात यहाँ नहीं होनी चाहिए। फिर अगर ब-, अ, हम यहाँ पर देख बच्चों, एल्केन्स के अंदर जो कार्बन रहता है वो कैसा रहता है आपके पास, इस तरीके से टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री का रहता है। इसके एंगल आप देख सकते हो 109.5 रहता है। अगर ऑर्बिटल्स की बात करी जाए तो कार्बन ये जो होता है अपने पास, ये sp3 hybrid orbitals जो है उसके थ्रू अपनी बॉन्डिंग क्रिएट करता है। ये हमारे पास बच्चों कार्बन के sp3 hybrid है, ये जैसे हाइड्रोजन का s ऑर्बिटल्स है और इनके बीच में बॉन्डिंग आपकी हो रही है। अगर हमें, अ, एल्केन्स को रिप्रेजेंट करना होता है टू डायमेंशनल, अ, प्लेन्स के अंदर, तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर इस तरीके का डायग्राम क्रिएट करते हैं जो कि हमारा क्या कहलाता है, वेज डैश प्रोजेक्शन जो है वो कहलाता है। अब ये जो वेज डैश प्रोजेक्शन है इसके अंदर क्या है, वेज डैश प्रोजेक्शन के अंदर हम ये लेके चलते हैं कि कार्बन जो है अगर वो एक सेंट्रल एटम की तरह हमारे पास काम कर रहा है तो उसके प्लेन के अंदर ये हाइड्रोजन और ये वाला हाइड्रोजन उसके प्लेन में है, है ना। और उसके साथ क्या होता है, हम यहाँ पर इस तरीके से बनाते हैं एक वेज, ठीक है, एक वेज बनाते हैं ऐसे, और ये बोलते हैं कि यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन कनेक्टेड है वो आउट ऑफ द प्लेन आ रहा है। और यहाँ पर बनाते हैं बच्चों हम dashes, dash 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 dash, और ये जो डैश है वो क्या रिप्रेजेंट करता है कि यार ये वाला जो बॉन्ड का एटम है वो इस प्लेन के अंदर की साइड यहाँ पर जा रहा है, ठीक है। So this is towards the observer, जो बाहर आ रहा है, और जो अंदर जा रहा है it is away from the observer, ठीक है। तो ये हमारे पास थ्री डायमेंशनल इनके रिप्रेजेंटेशन, उसी को हम टू डायमेंशन में कैसे डालते हैं वो भी हम यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया बच्चों कुछ बेसिक रिप्रेजेंटेशंस एल्केन और कार्बन जो हमारे पास इन्वॉल्व होता है उसकी। फिर ऑलरेडी बच्चों हम यहाँ पर नोमेनक्लेचर जो है वो पूरा पूरा डिस्कस कर चुके हैं अपने हाइड्रोकार्बन से रिलेटेड, फंक्शनल ग्रुप से रिलेटेड, और उसका बस एक एग्जाम्पल यहाँ पर लेके चल लेते हैं, है ना। ऑलरेडी नोमेनक्लेचर हम बहुत डिटेल के अंदर डिस्कस कर चुके हैं, isomerism जो है बच्चों वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। Now let's look at that कि अपने पास अगर जैसे ये वाला अपने पास स्पीशी है, इसका यहाँ पर नोमेनक्लेचर जो है अगर हमें देना है तो हम क्या देंगे, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः कार्बन की आपकी चेन है और एक आपके पास ऐसे सी एस थ्री ऊपर की साइड लगा है। तो वर्ड रूट बच्चों हम यहाँ पर क्या लेके चलेंगे, यहाँ पर छः कार्बन का वर्ड रूट हेक्स, और ये जो है सी एस थ्री इसको हम यहाँ पर सब्सटीट्यूएंट की तरह लेके चलेंगे। तो इसलिए ओवरऑल नाम जो है हमारे पास क्या आएगा, थ्री पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है and this is your hexene, ठीक है जी। तो ये हमारे पास बेसिक नोमेनक्लेचर का तरीका है, इसे हम ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। आइसोमर्स की बात करें, ये भी जैसा हमने बात करी कि यार ये कर चुके हैं। आइसोमर्स बच्चों हमारे पास दो टाइप के होते हैं, स्ट्रक्चरल एंड स्टीरियो। स्ट्रक्चरल और स्टीरियो आइसोमर्स जो हमारे पास हैं उनमें अगर देखा जाए तो एल्केन्स के अंदर स्ट्रक्चरल जो होते हैं बच्चों अपने पास, ठीक है, एल्केन्स के अंदर जो हमारे पास स्ट्रक्चरल और स्टीरियो जो होते हैं, ठीक है, उनमें स्ट्रक्चरल की अगर बात करी जाए तो स्ट्रक्चरल में हमें यहाँ पर चेन आइसोमर और क्या मिलते हैं हमें यहाँ पर पोजीशन आइसोमर्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं, है ना, जो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं चेन और पोजीशन आइसोमर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सारे नहीं देखने को मिलते बिकॉज ऑब्वियसली फंक्शनल ग्रुप तो है ही नहीं, फंक्शनल कैसे देखे हुए, मेटामर जो है वो भी यहाँ पर नहीं हो पाता, टॉटोमर भी यहाँ पर नहीं हो पाता, राइट। तो ये आपका कोई भी यहाँ पर इस तरीके से नहीं आ पाता, ठीक है जी। अब नेक्स्ट चीज़ की अगर हम बात करें तो बच्चों ये जो हमारे पास है जैसे एन पेंटेन, तो एन पेंटेन यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच आपके पास यहाँ पर जो है कार्बन की चेन रहती है। और फिर अगर हम देखें आइसोपेंटेन, ठीक है, दिस इज एन आइसोमर जिसके अंदर अगर आप मेन चेन लेके चलेंगे तो आपके पास ये चार कार्बन की इस तरीके से हो जाएगी और ये आपका सब्सटीट्यूएंट की तरह मिथाइल ग्रुप हो जाएगा। इसी का एक और आइसोमर जैसे हमने डिस्कस कर चुके हैं नियोपेंटेन। नियोपेंटेन के अंदर बच्चों आपके पास एक सेंट्रल कार्बन होता है, फिर आपके पास यहाँ पर इस तरीके से चार कार्बन सब्स्टिट्यूएंट की तरह होते हैं। और ओवरऑल इसके अंदर अगर देखा जाए तो अपने क्या रहेंगे, इस तरीके से अपने पास तीन कार्बन की चेन देखने को मिलती है। So n pentane, isopentane and neopentane, ये बच्चों हमारे पास किस तरह के आइसोमर बन जाएंगे, चेन आइसोमर यहाँ पर जो है वो क्रिएट हो जाएंगे। बिकॉज चेन आइसोमर के अंदर क्या रहता है कि आपकी मेन चेन या साइड चेन के जो नंबर ऑफ कार्बन की लेंथ है वो डिफरेंट होती है। तो पांच कार्बन की चेन, चार कार्बन की चेन एंड तीन कार्बन की chain, so these are chain isomer. अगर हमारे पास चेन का नंबर सेम है बट सब्स्टिट्यूएंट की पोजीशन डिफरेंट है, तब हम बोलते हैं कि अपने पास पोजीशन आइसोमर होगा, राइट। तो अब नेक्स्ट चीज हमारे पास आती है बच्चों स्टीरियो, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है बच्चों स्टीरियो आइसोमर, और स्टीरियो आइसोमर के अंदर भी बच्चों हम डिस्कस कर चुके हैं कि अपने पास मल्टीपल सब टाइप्स होते हैं, जैसे कि हम बोलते हैं कॉन्फॉर्मेशनल, ठीक है, कॉन्फ़िगरेशनल। कॉन्फ़िगरेशनल में हमारे पास क्या होते हैं, इनांशियोमर्स होते हैं, डायस्टीरियोमर्स होते हैं, और इसमें हम डिस्कस करते हैं कि अपने पास इनांशियोमर्स जो होते हैं ऑप्टिकली एक्टिव रहते हैं, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पर अगर बात करी जाए आइसोपेंटेन में, तो इस कार्बन पे क्या लगा हुआ है, इस कार्बन पे जैसे यहाँ पर अपने पास ये मिथाइल ग्रुप है, ये मिथाइल ग्रुप है, ये इथाइल ग्रुप है। हम देखेंगे कि यार क्योंकि अपने पास यहाँ पर ऐसे दो सेम ग्रुप्स लगे हुए हैं इस कार्बन पे, तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एक कायरल कार्बन जो है वो रहता है, ठीक है। ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, इसके इनांशियोमर्स नहीं मिलेंगे, राइट। तो आइसोमर्स जो होते हैं हमारे पास यहाँ पर बहुत तरह के देखने को मिलते हैं। चलिए अब बच्चों हम क्या चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पे चलते हैं, which is the preparation of alkanes. Alkanes को प्रिपेयर कैसे किया जाता है, this is the topic. Alkanes के प्रिपरेशन की अगर बात करी जाए तो बच्चों हमारे पास बहुत सारे मेथड्स यहाँ पर हैं, ठीक है। आप ध्यान से सुनते जाइए कौन कौन से मेथड हमारे पास यहाँ पर हैं। हम यहाँ पर बच्चों कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन की बात करेंगे, जो जूनियर क्लास में भी जो है काफ़ी डिस्कस करी जाती है। फिर एल्काइल हैलाइड्स के थ्रू कैसे बनाया जाता है ये भी हम डिस्कस करेंगे, और कार्बोक्सिलिक एसिड्स के थ्रू कैसे बनाया जाता है ये भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं अपने अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन से कैसे हम यहाँ पर बनाते हैं। तो ध्यान से देखिए, अगर कोई एल्कीन है और वहां पर उसको हाइड्रोजन गैस के साथ रखा जाए in presence of these catalyst Raney nickel, platinum, palladium, और हल्का सा हीट किया जाए तो आपकी एल्केन जो है बच्चों यहाँ पर प्रिपेयर हो जाती है। सिमिलरली अगर एल्काइन है, hydrogen and these catalyst heat किया जाए हल्का सा, तो आपकी एल्केन यहाँ पर प्रिपेयर हो जाती है। सो, हमें यहाँ पर क्या क्या याद रखना है कि hydrogen gas in presence of alkene and alkyne आपको एल्केन दे देता है, और ये जो होते हैं हमारे पास कैटलिस्ट की प्रेजेंस में होते हैं। कैटलिस्ट कौन कौन से हो सकते हैं, प्लैटिनम, पैलेडियम, रानी निकल भी हमारे पास इस तरह का कैटलिस्ट जो है वो रहता है, ठीक है। और इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें भी बच्चों कैटलिस्ट की जो एक्टिविटी है उसका कंपैरिजन वो भी आपको जो है सिलेबस में दिया गया है, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। क्या होता है अगर हम बात करते हैं बच्चों प्लैटिनम और पैलेडियम की, ठीक है, तो ये बच्चों हमारे पास रूम टेम्परेचर पे कैटलाइज कर सकते हैं। अगर हम निकल के साथ यहाँ पर करना चाहते हैं तो हल्का सा टेम्परेचर हमें यहाँ पर जो है इंक्रीज करना पड़ता है, राइट। तो ये हमारे पास हमें ध्यान रखना है कि प्लैटिनम पैलेडियम अगर हम यूज़ करना चाहें तो हम रूम टेम्परेचर पे भी कर सकते हैं, बट निकल जो है उसके साथ हल्का सा टेम्परेचर प्रेशर इंक्रीज करना पड़ता है। So do remember this comparison. फिर अगर हम देखें बच्चों यहाँ पर कि अगर सपोज इथीन है तो इथीन से इथेन मिल जाएगा कैटालिटिक हाइड्रोजन से। प्रोपीन है तो ये जो डबल बॉन्ड है इस पे हाइड्रोजन आके लगा, प्रोपेन मिल जाएगा। इथाइन है, इससे अगेन एल्काइन से इथेन मिल जाएगा, ठीक है। So this these are the examples of catalytic hydrogens, alkene और एल्काइन पे हाइड्रोजन का एडिशन। अब ये चीज हमें ध्यान रखनी है कि इससे ऑब्वियसली बच्चों क्या नहीं प्रिपेयर कर सकते हम, मीथेन नहीं प्रिपेयर कर सकते, ठीक है, मीथेन प्रिपेयर नहीं कर सकते बिकॉज हमें कम से कम दो कार्बन चाहिए हैं कोई भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड के लिए। और नेक्स्ट चीज अपने को क्या ध्यान रखनी है कि ये कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन जो है बच्चों ये वनस्पति घी बनाने में काम आता है, ठीक है। वनस्पति घी आपने सुना होगा कि आपके पास जो है फैट्स की जब बात करी जाती है तो सैचुरेटेड फैट, अनसैचुरेटेड फैट्स की बात करी जाती है कि हमारी बॉडी में जो हम खाते हैं चीज़ें उसमें हमारे किस टाइप के फैट जो है वो लेने चाहिए, ठीक है। और उसमें बोला जाता है कि आपके पास जो सैचुरेटेड फैट्स हैं वो ज़्यादा हार्मफुल होते हैं as compare to say unsaturated fats. तो यही प्रोसेस जो है बच्चों यूज़ करी जाती है आपके सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन फैट्स बनाने के लिए, ठीक है। चलिए आप रिएक्शन बस यहां पर ध्यान से देखते रहिए, ठीक है, और इसके एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे रहा हूं। नेक्स्ट चीज बच्चों, हमारे पास जो हेलोएल्केन्स होते हैं उनको आप रिड्यूस कर सकते हैं। रिड्यूस करने का मतलब किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का हटना और हाइड्रोजन का लगना। तो अगर मेरे पास आर एक्स है और एच टू मैंने डाला in presence of Z N and H C L, zinc और H C L, that is metal और एसिड, मेटल और एसिड का जो कॉम्बिनेशन होता है this is use for reductions. So we have R X plus H two, इससे आपके पास आर एच बच्चों यहाँ क्रिएट हो रहा है। C S three I plus H two, ठीक है, जैसे एग्जाम्पल है, या फिर क्लोरोइथेन प्लस एच टू, इससे आप देख सकते हो बच्चों आपके पास यहाँ पर क्या प्रिपेयर हो रहा है, इससे आपके पास इस तरह के जो है यहाँ पर hydrocarbons यहाँ पर प्रिपेयर हो रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा Z N H C L बच्चों हमारे पास एक एग्जाम्पल है, उसी के साथ red phosphorus and H I, this is very famous example जो कि बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर जब हम पढ़ते हैं तो काफी काम आता है, बट अदरवाइज भी आप इसको याद रख सकते हैं। रेड फॉस्फोरस और एच आई वो भी हमारे पास इस तरह के रिडक्शंस देता है।
Aluminium mercury amalgam in ethanol, ठीक है, zinc NaOH and obviously platinum palladium in presence of H2 और LiLH4, ठीक है। सो ये सारे के सारे बच्चों हमारे पास यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। Most commonly used is obviously what, आपके पास जिंक HCl होता है और उसी के साथ जो हाइड्रोजन होता है वो आपके पास यूज किया जाता है, ठीक है। तो hydrocarbons हमारे पास इस तरीके से जो है नेसेंट हाइड्रोजन की प्रेजेंस में, नेसेंट हाइड्रोजन पता, पता है ना कि जैसे अगर मैं बोल रहा हूँ कि जिंक और HCl, जिंक और HCl को अगर हम साथ में रखते हैं तो क्या होता है, जिंक अपने इलेक्ट्रॉन जो है वो H प्लस को देता है, उसको कन्वर्ट कर देता है अपने पास हाइड्रोजन, न्यूली फॉर्म्ड हाइड्रोजन, नया नया हाइड्रोजन का जो अपने पास एटम क्रिएट होता है उसको नेसेंट हाइड्रोजन बोलेंगे, ठीक है। तो रिडक्शंस के अंदर अगर हमारे पास रिएक्शन के अंदर नया नया हाइड्रोजन क्रिएट हो रहा है ड्यू टू सम रीजन, उसको नेसेंट हाइड्रोजन। तो ये सारे केसेस हमारे पास ऐसे हैं जिससे आपका नेसेंट हाइड्रोजन प्रोड्यूस होता है और वो जाके आपके पास यहाँ पर चिपक जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास क्या, ये हो गया हमारे पास कि एल्काइल हैलाइड्स के रिडक्शंस के थ्रू ये कैसे बनाया जाता है। एक चीज ध्यान रखिएगा बच्चों कि आपके पास कार्बन फ्लोरीन जो है, जहां पर आपके पास क्या है कार्बन फ्लोरीन, वहां ये रिडक्शन आपके पास पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर मैं बोल रहा हूं कि यार मेरे पास C H three C H two F है और इसको अगर मैं रिड्यूस करना चाहूं यूजिंग Z N H C L, तो ये मेरे पास रिएक्शन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कार्बन फ्लोरीन का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है। फ्लोरीन इन जनरल जब अपने बॉन्ड्स बनाता है तो काफी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स बनाता है, हाइड्रोजन के साथ भी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है, स्पेशली सेकंड पीरियड एलिमेंट्स के साथ जो भी अपने बॉन्ड बनाता है that is very very stable, तो आसानी से ये अपने पास टूटता नहीं है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि यही हमारे पास रिडक्शंस जो हैं वो किस तरीके से बच्चों हमारे काम आ रहे हैं। C H three B R plus H two give C H four, ठीक है, ethyl bromide gives ethane in presence of H two B R. चलिए नेक्स्ट बच्चों हमारे पास यहां पर आता है क्या, Wurtz reaction. Now Wurtz reaction is a reaction which is used very commonly in your exams. क्या होता है इसके अंदर, ध्यान से देखिए। अगर मैं ले रहा हूं जैसे इथाइल ब्रोमाइड, इथाइल ब्रोमाइड का सोल्यूशन लिया और वहां पर मैंने उसको सोडियम और ड्राई ईथर इससे ट्रीट करा। ड्राई ईथर का मतलब ईथर जो होता है मेरे पास वो सॉल्वेंट की तरह मेरे पास काम आ रहा है। ईथर जैसे मेरे पास इथाइल ईथर होता है, ठीक है, मिथाइल ईथर होता है। तो ये जो ईथर्स होते हैं बच्चों ये हमारे पास सॉल्वेंट की तरह काम आते हैं to dissolve such organic compounds. और उसके अंदर हमने क्या डाल रखा है, सोडियम डाल रखा है। और वो ईथर जो है वो ड्राई होना चाहिए। ड्राई का मतलब क्या है, वहां पर कोई भी मॉइस्चर या पानी नहीं प्रेजेंट होना चाहिए। बिकॉज देखो हम क्या यूज कर रहे हैं यहाँ पर इस रिएक्शन में, सोडियम और ड्राई ईथर यूज कर रहे हैं। तो सोडियम अगर ऐसे किसी भी सोल्यूशन में हो जहां पर पानी प्रेजेंट है, तो आपको पता है सोडियम और पानी क्या करते हैं बच्चों, एक्सप्लोसिवली रिएक्ट करते हैं, हाइड्रोजन गैस जो है वो निकल जाती है। तो पानी नहीं होना चाहिए। तो सोडियम है, इथाइल ब्रोमाइड है और ड्राई ईथर है, इसकी प्रेजेंस में क्या होगा, आपके पास ये जो मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, ये जो मॉलिक्यूल्स है बच्चों, ये क्या हो जाएंगे, इस तरीके से आपके पास यहाँ पर आके जुड़ जाएंगे, ठीक है, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट आपस में जुड़ जाते हैं, ठीक है, राइट। और अगर हम इसके अंदर देखें तो C S three B R और C S three B R ये कंबाइन करके आपके पास क्या दे रहे हैं, C S three C S three. अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये रिएक्शन जो है बच्चों कैसी रिएक्शन है जिसमें दो मॉलिक्यूल के दो पार्ट्स आके ऐड हो रहे हैं, ठीक है, दो मॉलिक्यूल के दो पार्ट्स आके ऐड हो रहे हैं। अब ये मॉलिक्यूल जो आप लेके चल रहे हैं, या तो आप इस तरीके से प्योर मॉलिक्यूल लेके चल सकते हैं, जैसे मेरे पास सिर्फ इथाइल ब्रोमाइड है, या फिर ऐसा भी कर सकते हो कि आप इथाइल ब्रोमाइड और मिथाइल ब्रोमाइड का मिक्सचर ले लो, तब आपके पास क्या बनेंगे, वहां पर मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स जो है वो क्रिएट हो सकते हैं। क्या मतलब है इसका, ध्यान से सुनो। तो अगर जैसे मैं बोल रहा हूं कि for example if we take a mixture of ethyl bromide, ठीक है, एंड मिथाइल ब्रोमाइड, और इसको किससे ट्रीट कर रहा हूं मैं, सोडियम ड्राई ईथर से, तो हमारे पास बच्चों क्या क्या बन सकता है, ध्यान से देखो, ये एक पार्ट है और ये एक पार्ट है, तो हमारे पास ये बन सकता है, या फिर इसी के दो मॉलिक्यूल जो हैं वो अगर कंबाइन हो जाएं तो हमारे पास ये भी मिल सकता है, और इसी के दो मॉलिक्यूल अगर हमारे पास कंबाइन हो जाए तो हमें ये मिलेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है हमारे पास कि अगर मैं इथाइल ब्रोमाइड और यहाँ पर मिथाइल ब्रोमाइड का मिक्सचर लेके वुर्ट्ज रिएक्शन करा रहा हूँ, I will get a mixture of products. तो इसलिए क्या होता है कि वुर्ट्ज रिएक्शन जो है, अगर हम उसमें मिक्सचर ऑफ रिएक्टेंट्स यूज करते हैं तो प्रोडक्ट भी काफी सारे मिक्सचर प्रोड्यूस करता है। तो इसलिए क्या रिएक्शन है, ये रिएक्शन बहुत ज्यादा एफिशिएंट रिएक्शन नहीं है, क्योंकि हो सकता है सपोज हमें सिर्फ और सिर्फ क्या बनाना हो, सिर्फ और सिर्फ हमें प्रोपेन जो है वो बनाना हो using ethyl bromide and methyl bromide. But अगर मैं सिर्फ प्रोपेन बनाने जाऊंगा तो वो मेरे पास सिर्फ प्रोपेन नहीं बनेगा, बिकॉज वहां पर साथ में मेरे पास यहां पर जो है इथेन ये भी मिल सकता है, ठीक है, और यहां पर मेरे पास ये ब्यूटेन ये भी मिल सकता है। So that's why it is said कि बच्चों ये अपने पास ऐसी रिएक्शन है which is not suitable for alkanes with odd number of carbon atoms बनाने के लिए, ठीक है जी। ये हो गया बच्चों आपके पास वुर्ट्ज रिएक्शन का बेसिक आइडिया। अब इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं कैसे होता है। अगर मैकेनिज्म की बात करें तो वुर्ट्ज रिएक्शन के अंदर हम जो है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म जो है वो कंसिडर करके चल सकते हैं। What is a free radical mechanism? Free radical के अंदर बच्चों अपने पास ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पर ये जो एल्काइल हैलाइड है सोडियम की प्रेजेंस में इस तरह का रेडिकल जनरेट करता है। रेडिकल का डिस्कशन जो है वो हमने यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स जब हमने डिस्कस किए थे तब हमने डिस्कस किया था बच्चों रेडिकल किस तरह के स्पीशीज हमारे होते हैं। और ये रेडिकल इस तरह का रेडिकल दूसरे रेडिकल से कंबाइन होके हमारे पास इस तरीके का क्या दे देता है, यहाँ पर कंबाइंड जो है अपने पास मॉलिक्यूल दे देता है, ठीक है। तो दो रेडिकल जो है वो हमारे पास इस तरीके से कंबाइन होके यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। नाउ अंडरस्टैंड दिस कि ये जो रिएक्शन है बच्चों उसके अंदर हम इस तरीके से रेडिकल मैकेनिज्म जनरली यूज करके बात करते हैं कि अपने पास यहाँ पर ये रिएक्शन होगी। अच्छा, एक और चीज़ जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ये चाहो, ठीक है, अगर आप चाहो कि सपोज मेरे पास ये है, है ना, और इस पे मैं अगर वुड्स रिएक्शन कराना चाहूँ तो ये बच्चों हमारे पास जो रिएक्शन है वो बहुत ज़्यादा फीजिबल नहीं हो पाती है, ठीक है। इसका जो अपने पास यहाँ पर प्रोडक्टिविटी रहेगी, ठीक है, वो अपने पास लो रहेगी, या फिर हम बोल सकते हैं लो एफिशिएंसी यहाँ पर रहेगी। क्यों? बिकॉज अपने पास ये वाला जो रेडिकल होता है उसका स्टेरिक हिंड्रेंस जो है वो बहुत ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर लो एफिशिएंसी रहती है, इसका जो है अपने पास यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से जो है प्रोडक्ट फॉर्मेशन अच्छी तरह नहीं होता है, और इनफैक्ट यहाँ पर आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स भी आपको मिल सकते हैं, ठीक है। यस, चलो अब हम क्या करते हैं बच्चों, यहाँ पर प्रणीत ज़रूर उसको कमेंट्स में डालना, मैं वहां पर जो है उस वीडियो पे आंसर ज़रूर करूंगा कि उसका क्या आंसर आपके पास रहना चाहिए, ठीक है। तो हमने बच्चों यहाँ पर डिस्कस कर लिया कि एल्काइल हैलाइड, ठीक है, इससे कैसे एल्केन्स बनाते हैं, एल्कीन या एल्काइन से कैसे हम यहाँ पर एल्केन बनाते हैं, ठीक है। ये हमारे पास कुछ बेसिक टाइप्स हो गए रिएक्शन के, और रिएक्शंस बच्चों यहाँ पर देखते हैं। जैसे कि अगर मैं कार्बोक्सिलिक एसिड से डिस्कस करूं, कार्बोक्सिलिक एसिड से किस तरीके से आपके पास ये बनाया जाता है, तो कार्बोक्सिलिक एसिड्स बच्चों हमारे पास इस तरीके के C S three C O H type के मॉलिक्यूल हैं, ठीक है। अब इनको सिंपल सा आपको क्या रखना है, NaOH और CaO इनकी प्रेजेंस में रखना है, NaOH और CO की प्रेजेंस में रख के इनको हीट कर देना है, ठीक है। अगर आप इनको इस तरीके से हीट करते हैं तो देखो क्या होगा, ये जो आपका CO वाला पार्ट है ये अलग निकल जाएगा और आपके पास ये जो CH3 है, ये CH3 आपका क्या है, इस CH4 में कन्वर्ट हो जाएगा। दैट मीन्स आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड में जो कार्बोक्सिलिक फंक्शनल ग्रुप होता है वो हट जाता है, वो हट के आपके पास बाहर निकल जाता है और Na2CO3 जो है वो आपके पास बचा रह जाता है, और उसी के साथ जो आपके पास ओरिजिनल कार्बन की चेन थी उसमें से कार्बोक्सिलिक ग्रुप हटा और एक हाइड्रोजन ऐड हो गया। बस ये आपके पास वहां पर आंसर जो है वो रहता है कि अगर हम डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन कराएं कार्बोक्सिलिक एसिड की in presence of what NaOH and CO, तो क्या होगा। तो इसको बच्चों क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है हमारे पास सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन बोला जाता है।
सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन इस रिएक्शन का नाम हो गया। यहाँ पर ध्यान रखिएगा बच्चों कि अगर हम प्योर जो है अपने पास यहाँ पर मीथेन, ठीक है, वो भी हम यहाँ पर प्रोड्यूस कर सकते हैं। अगर हमें यहाँ पर प्रोड्यूस करना हो, ठीक है, प्योर मीथेन, तो हमें क्या यूज करना पड़ता है, BAO यहाँ पर यूज करना पड़ता है इंस्टेड ऑफ CaO, ठीक है। प्योर मीथेन के लिए हमारे पास प्रेफरेबली क्या है कि BAO ये यूज हुआ है, अदरवाइज हमारे पास क्या है वहां पर मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट जो है वो अपने को देखने को मिल सकते हैं। तो ये हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड से, ठीक है। तो बहुत सिंपल सिंपल सी रिएक्शन है बच्चों, आपको ये रिएक्शंस बहुत ढंग से समझ में जो है आ जानी चाहिए। आपको इसको रिवाइज करना है रेगुलर बेसिस पे ताकि आपके इस पे क्या है ग्रिप बनी रहे। और ये जो hydrocarbons वाला अपने पास चैप्टर है, अब ये क्या है, ऐसे स्टैंड अलोन इसके ऊपर क्वेश्चन जो है वो कम आते हैं, ठीक है, यस। अब यहाँ पर इसको ध्यान रखना कि अपने पास जब क्वेश्चंस hydrocarbons के आते हैं, इनफैक्ट ऑर्गेनिक Chemistry में जब इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो क्या रहता है, ऐसी सिंपल सिंपल सी ही रिएक्शंस रहती हैं। ओनली थिंग इज कि आपके पास क्या रहता है, सीरीज ऑफ रिएक्शन दिया जाता है, ए से बी बना, बी से सी बना, सी से डी बना। इस तरह के क्वेश्चन मेन में भी आते हैं, एडवांस में भी आते हैं। बस आपको ये रिएक्शन जो है वो स्टैंड अलोन तरीके से अगर आप देखोगे तो आपको याद करने में या फिर प्रैक्टिस करने में इतना मज़ा नहीं आएगा। अगर आप अच्छे क्वेश्चंस करना चाहते हैं ऑर्गेनिक Chemistry पे रिएक्शंस ताकि आपको याद हो जाएं, तो आपको ऐसे सीरीज वाले क्वेश्चन जो है वो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं बोल रहा हूँ कि यार मेरे पास एल्कीन की प्रिपरेशन जो है वो रिएक्शन सपोज मेरे पास ए से बी इस तरह की मैंने क्वेश्चन में लिख के दे दी, फिर अगर मेरे पास बी जो है वो एल्कीन बन गया तो एल्कीन की क्या रिएक्शन हो सकती है, है ना, तो वो आपको फिर दिमाग में जो है लानी पड़ेगी। फिर बी से सी बनाए तो सी से डी बनने में क्या हो रहा है। जब इस तरह के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करते हैं तब आपको ऑर्गेनिक सबसे अच्छी तरह याद होती है। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैं जब आपकी स्टेज में था तो मैंने भी इस तरह के क्वेश्चन से ही ये याद कराए, ठीक है। अमन, यहाँ पर मजा आ रहा है, चलिए बहुत ही बढ़िया। अब देखो बच्चों यहाँ पर आपको नेक्स्ट मैं रिएक्शन बताता हूँ which is Kolbe's electrolysis reaction. Now Kolbe's electrolysis, as the word suggest, electrolysis यहाँ पर हो रहा है। किसका इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा है? वापस से कार्बोक्सिलिक एसिड की ही हम बात कर रहे हैं। अब कार्बोक्सिलिक एसिड को बच्चों यहाँ पर किसकी प्रेजेंस में रखा जा रहा है? किसी बेस की प्रेजेंस में। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि यार मेरे पास C H three C O O H है और उसको मैंने कौन से बेस की प्रेजेंस में रखा है? के ओ एच। आपको पता है एसिड और बेस क्या देते हैं साथ में मिलके? सॉल्ट आपका यहाँ पर क्रिएट करते हैं। और वो सॉल्ट क्या होता है? C H three C O O K, है ना, और साथ में आपके पास एच टू प्रोड्यूस हो रहा है। नाउ दिस सॉल्ट, इसका इलेक्ट्रोलिसिस एसेंशियली हम कर रहे हैं। तो हमारे पास एनोड है, कैथोड है, इसको हमने लगाया और जब इलेक्ट्रिसिटी डाली तो हमें क्या देखने को मिलता है कि यार अपने पास यहाँ पर ये जो सी एच थ्री है ठीक है। और ये जो CO है, ये CO वाला पार्ट आपके अलग निकल के CO2 के फॉर्म में बच्चों निकल जाता है। आपको बस ये समझ में आना चाहिए कि एनोड पे आपके पास CO2 जो है वो क्रिएट हो रहा है, कहाँ से? ये जो CO वाला पार्ट है CO2 बना देता है। और ये जो CH3 है आपके पास, ऐसे दो मॉलिक्यूल रेडिकल के फॉर्म में कंबाइन होके, दो मॉलिक्यूल रेडिकल के फॉर्म में कंबाइन होके CH3 CH3 आपको दे देते हैं। पूरा पूरा मैकेनिज्म देखा जाए तो ये जो एनायन है, ये एनायन एनोड पे पहले क्या करता है, इलेक्ट्रॉन जो है वो रिलीज करता है। आपको पता है बच्चों एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन, कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन। ऑलवेज, चाहे आपके पास इलेक्ट्रोलाइटिक सेल हो या फिर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हो, एनोड और कैथोड की बेसिक डेफिनेशंस क्या है, कैथोड पे रिडक्शन, एनोड पे ऑक्सीडेशन। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो नेगेटिव आयन है ये इलेक्ट्रॉन रिलीज करके अपने पास एक रेडिकल क्रिएट कर रहा है, है ना। यहाँ पर नेगेटिव चार्ज का क्या मतलब होता है, दो इलेक्ट्रॉन का पेयर, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, कहाँ चला गया, इलेक्ट्रोड के थ्रू चला गया। तो हमारे पास रेडिकल है और ये रेडिकल आपका क्या बनाता है, ये दो रेडिकल बना देता है और यहाँ पर C S three C S three बन जाता है। क्लियर। तो कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन होता है। नाउ रिडक्शन किसका होता है, ऑब्वियसली बच्चों जब हमारे पास इस तरह के आयंस होते हैं जैसे सोडियम प्लस या के प्लस, तो हमें पता है कि यार इनका रिडक्शन बहुत आसान नहीं होता है। उसकी जगह क्या होता है, हमारे पास जो हाइड्रोजन होता है वो आपका रिड्यूस होके H2 के फॉर्म में निकल जाता है, है ना। ये आपके पास H2 के फॉर्म में निकल जाता है। तो बच्चों यहाँ पर कोलबेस जो है आपके पास इलेक्ट्रोलिसिस, इसके अंदर क्या हो रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड्स को हम जब इस तरीके से एनोड या कैथोड लगा के, एनोड और कैथोड लगा के इलेक्ट्रोलाइज कर रहे हैं, तो हमारे पास एक तो हाइड्रोकार्बन प्रोड्यूस हो रहा है और वो हाइड्रोकार्बन कैसा है, ये आर सी ओ ओ से आर आर बन रहा है। उसी के साथ आपके पास गैसेस प्रोड्यूस हो रही हैं। कौन सी गैसेस प्रोड्यूस हो रही हैं, सी ओ टू गैस भी प्रोड्यूस हो रही है। कैथोड पे आपके पास यहाँ पर एच टू गैस प्रोड्यूस हो रही है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अब आपके कोलबेस इलेक्ट्रोलिसिस के हो गए। तो कार्बोक्सिलिक एसिड से हमने दो तरीके देख लिए, एक हो गया सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन NaOH और CO की प्रेजेंस में, दूसरा हो गया कोलबेस इलेक्ट्रोलिसिस, राइट। ये हो गए बच्चों हमारे पास यहाँ पर इसके बनाने के तरीके, राइट। और ऑब्वियसली बच्चों इसका लिमिटेशन जो है वो क्लियर कट लिमिटेशन आपको यहाँ पर क्या दिखेगा कि इससे मीथेन नहीं बना सकते, इससे मीथेन नहीं बना सकते। क्यों नहीं बना सकते? बिकॉज अभी अभी हमने देखा कि इसका जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, आर, ठीक है, आर प्लस आर. तो सबसे छोटा मॉलिक्यूल जो कोलबेस इलेक्ट्रोलिसिस से प्रोड्यूस हो सकता है वो इथेन ही हो सकता है, मीथेन आपका नहीं प्रोड्यूस हो सकता है, राइट। क्लियर। ये हो गए हमारे सारे तरीके बच्चों यहाँ पर बनाने के। क्वेश्चन इस पे करके देख लेते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर मजेदार तरीके से मैं क्वेश्चन जो है वो बताता हूँ कि आपके embibe के प्लेटफॉर्म पे मजेदार तरीके से क्वेश्चन कैसे होते हैं। यहाँ पर बताया क्या है, इनको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। ड्रैग एंड ड्रॉप समझते हो क्या होता है? जैसे अगर मैं बोलूँ कि यार मेरे पास ये रिएक्शन मेरे को कंप्लीट करनी है, तो ये मॉलिक्यूल मुझे दिख रहा है बच्चों क्या है, ये मेरे पास मेरे पास एक एल्कीन है, ठीक है।
ये हाइड्रोजन गैस है, पैलेडियम, प्लैटिनम और रैने निकल है, ठीक है। इसके प्रेजेंस में अपने पास क्या हो रहा है, यहाँ पर एल्केन जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है। यहाँ पर चार हाइड्रोजन की जगह छह हाइड्रोजन आपको मिल रहे हैं। So this is the answer for this question, ठीक है। चलो नेक्स्ट, कनेक्ट दी बबल्स आपके पास बच्चों ये क्वेश्चन है। वुड्स रिएक्शन की डिटेल आपसे पूछी गई है, क्या होता है इसके अंदर। क्या यहाँ पर रिएक्शन ऑफ एल्काइल हैलाइड होती है विद सोडियम? यस, ठीक है, वुड्स रिएक्शन के अंदर होता है। फिर जो हमारे पास ऑब्टेन्ड एल्केन होता है, ठीक है, वो half the number of carbon atoms होते हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता। Obtained alkane have twice the number of carbon, yes, क्योंकि वुड्स रिएक्शन क्या थी हमारे पास? वुड्स रिएक्शन ऐसी रिएक्शन थी जिसमें हम ये बोल रहे थे कि आर सी एल या आर बी आर सोडियम की प्रेजेंस में हमें क्या दे देता है, आर आर जो है वो दे देता है, सॉल्वेंट अपना ड्राई ईथर रहता है, है ना। तो जो भी हमारे पास ओरिजिनल मॉलिक्यूल था उससे डबल अपने कार्बन एटम्स अपने को प्रोडक्ट्स में देखने को मिल रहे हैं, और इसी वजह से हमारे पास ये दो जो हैं यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन की तरह जो है निकल के आते हैं। Cool. Next, which of the following are the methods of preparation of alkene? जल्दी से बच्चों आप मुझे यहाँ पर आंसर दीजिए। ए बी सी डी। ध्यान रखिए मल्टीपल चॉइस यहाँ पर है आपके पास, मतलब मल्टीपल आंसर करेक्ट है। तो ए बी सी और डी, राइट, आपके पास यहाँ पर क्या करेक्ट होना चाहिए, जल्दी से मुझे बताइए क्या क्या अभी होना चाहिए। अभी तक हमने जो पढ़ा है, प्रणीत का आंसर आ गया है यहाँ पर A B, very good very good very good. Praneet, आप जो है मुझे मेरे दो प्यारे स्टूडेंट्स की याद दिला रहे हैं, ठीक है, तुषार और तोषित, वो भी काफ़ी एंथुजियास्टिकली जो है क्लास में पार्टिसिपेट करते थे, बिल्कुल ध्यान से सुनते थे, और उन्होंने जो है इलेवेंथ की क्लास प्रिपेयर करते करते ही केमिस्ट्री का ओलंपियाड लेवल वन भी निकाल लिया था, ठीक है। और अभी जो है जब रिजल्ट लेके आएंगे तो आई एम श्योर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट लेके आएंगे। तो आप क्लास में जितना पार्टिसिपेट करेंगे, जितना आप केयरफुली सुनेंगे, उतना आपको ही मज़ा आता है, और उसी के साथ क्या होता है, उसी के साथ टीचर को भी मज़ा आता है, बच्चों को भी मज़ा आता है, और सीखने के लिए ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो पैसिवली मत बैठिए, ठीक है, सिर्फ इसको नेटफ्लिक्स की तरह मत समझिए, डू पार्टिसिपेट, कमेंट्स करिए ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following does not act as catalyst in the hydrogenation of alkenes? कौन सा हमारे पास कैटलिस्ट की तरह काम में नहीं आता? क्लियर है, ऑक्सीजन हमारे पास नहीं आता, प्लैटिनम, निकल, पैलेडियम, ये सारे हमारे पास क्या रहते हैं, ये सारे हमारे पास रहते हैं कैटलिस्ट की तरह। ऑक्सीजन इज नॉट हियर, ठीक है। मुस्कान यहाँ पर है, हेलो। चलिए तो जितने भी हमारे पास स्टूडेंट्स जुड़ते जा रहे हैं, हमने बच्चों ऑलरेडी hydrocarbons जो है उनमें क्या कर लिया है, hydrocarbons के अंदर हमने उनका बेसिक आइडिया ये समझ लिया है, hydrocarbons क्या होते हैं। नेक्स्ट हमने ये भी समझ लिया है कि उनकी प्रिपरेशन कैसे करी जाती है using some of the reactions, like जो हमारे पास एल्कीन्स एल्काइंस है उनका रिडक्शन, जो हमारे पास एल्काइल हेलाइड्स है उनका रिडक्शन, जो कार्बोक्सिलिक एसिड्स है उनका डीकार्बोक्सिलेशन, इस तरीके से। नेक्स्ट अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ एल्केन की बात कर रहे हैं। एल्केन बच्चों जैसा कि मैंने बताया कि यार हमारे पास डेली लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज uh, वो हमारे पास काम में आते हैं एज फ्यूल्स। मीथेन की बात करें, इथेन की बात करें, प्रोपेन की बात करें, तो ये हमारे पास किस तरह के जो है hydrocarbons होते हैं, किस तरह के एल्केन्स होते हैं, जो कि बहुत ही छोटे होते हैं तो गैस के फॉर्म में मिलते हैं। ठीक है, तो हम बोल रहे हैं कि जैसे हमारे पास ये जो गैस का सिलेंडर है सीएनजी का, ये हमारे पास गैस का सिलेंडर सीएनजी का, इसमें क्या होते हैं, एल्केन्स होते हैं। इनमें आग आप लगाते हो तो कार्बन जो है वो CO2, ठीक है, इसमें कन्वर्ट होता है। इस प्रोसेस के अंदर काफ़ी हीट रिलीज होती है, राइट। तो ये हमारे एल्केन्स की एक प्रॉपर्टी हो गई। सो बेसिक आइडिया अपने पास क्या है एल्केन्स की प्रॉपर्टी के अंदर कि ये हमारे पास एल्केन्स जो होते हैं वो बच्चों ऐसे मॉलिक्यूल होते हैं जिनमें और ज़्यादा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो है वो नहीं होते, सिर्फ basic intermolecular forces, van der Waals forces देखने को मिलते हैं, है ना। वैन डर वाल समझते हो क्या कि जैसे ये मॉलिक्यूल है, इसी के पास अगर मैं इसका दूसरा मॉलिक्यूल लेके आऊँ तो उनमें हल्का सा, बहुत ही हल्का सा जो है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहता है, जिसको बोलते हैं वैन डर वाल फोर्स। तो दो मॉलिक्यूल के बीच के जो फोर्स है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स एल्केन्स में बहुत वीक हमें मिलते हैं। और इसी की वजह से बच्चों क्या रहता है, इसी की वजह से हमें देखने को मिलता है कि एक कार्बन से चार कार्बन तक के जो एल्केन्स होते हैं वो गैस के फॉर्म में होते हैं। ठीक है, आ, क्या फिजिकल प्रॉपर्टी पे बिल्कुल आपके पास आ सकता है। ठीक है, जैसे आप ये देखो फैक्चुअल पॉइंट है, so this is the factual point जो आपको समझ में आना चाहिए। सी फाइव से सी सेवनटीन लिक्विड होते हैं, ठीक है, और यहाँ पर 18 से ऊपर अगर आपके पास नंबर है तो ये आपके पास सॉलिड होते हैं। और बच्चों आपके पास आज क्लास के अंदर जो भी पॉइंट्स चल रहे हैं, जैसे भी पॉइंट्स चल रहे हैं, all of these points, all of these points are taken directly from your NCERT. So NCERT का कोई भी पॉइंट, कैसा भी पॉइंट कभी भी आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, right from main to advanced. So each and every point is important from this lecture. और बहुत ही शॉर्ट में हम क्योंकि हाइड्रोकार्बन चैप्टर कवर कर रहे हैं, आई होप सारे पॉइंट्स को आप याद जो है वो ज़रूर रखेंगे, ठीक है, अपनी तरफ से मेहनत करके, है ना। चलिए अब बच्चों हमारे पास नेक्स्ट चीज़ क्या है, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ एल्केन्स। तो अगर मेल्टिंग पॉइंट की बात करी जाए तो हमें किस तरह का देखने को मिलता है। सो अगेन मेल्टिंग पॉइंट बच्चों डिपेंड करता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस के ऊपर। जैसे अगर मैं बात करूं कि ये मेरे पास मॉलिक्यूल है, ठीक है, और दूसरा मॉलिक्यूल है, दोनों के इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो होते हैं वो आपका मेल्टिंग पॉइंट डिसाइड करते हैं। उसी के साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बच्चों देखने को मिलती है कि जब हमारे पास ऐसे कार्बन की चेन देखी जाती है तो कार्बन की चेन का जो स्ट्रक्चर होता है इस तरह का जिगजैग स्ट्रक्चर होता है। अब इस जिगजैग स्ट्रक्चर में मॉलिक्यूल में Even number of carbon atoms हैं या odd number of carbon atoms हैं, इस पे भी मेल्टिंग पॉइंट hydrocarbons में डिपेंड करता है। इसको मैं आपको जल्दी से दिखाता हूं किस तरीके से। मेल्टिंग पॉइंट के अंदर जैसे अगर बात करी जाए बच्चों सी थ्री एच एट और सी फोर एच टेन, इनका मेल्टिंग पॉइंट है 85 और 134। आप देख सकते हो कि यार यहाँ पर जो इंक्रीज है वो इंक्रीज कितना है आपके पास, यहाँ पर ऑलमोस्ट बच्चों आपके पास यहाँ पर आ, अगर बोला जाए तो 35 एंड 15, 50 डिग्रीज का इंक्रीज है, ठीक है। पर अगर आप सी फोर एच टेन से सी फाइव एच ट्वेल्व पे जाते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पर ऑलमोस्ट 10 डिग्री का इंक्रीज है। फिर आप सी फाइव से सी सिक्स की अगर बात करते हैं तो फिर यहाँ पर क्या आपको देखने को मिल रहा है, again a very significant increase. पर अगर आप यहाँ से यहाँ जाते हैं सिर्फ 4 डिग्री का ही इंक्रीज है। तो फंडा क्या है, फंडा ये है आपके पास कि ऑड नंबर ऑफ कार्बन्स जहां पर हैं और इवन नंबर ऑफ कार्बन्स जहां पर हैं, वहां पर जो उनका स्ट्रक्चर होता है जिगजैग स्ट्रक्चर, उसमें क्या रहता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो हैं वो अपने आप में किस तरीके से एक्ट कर रहे हैं, और दूसरा क्या सिमेट्री है मॉलिक्यूल की, किस तरीके से वो क्रिस्टल फॉर्म कर रहा है, इनमें डिफरेंस आ जाता है। तो ऑड नंबर जो है, ऑड ऑड नंबर जो है उनसे इवन नंबर पे जाते हुए significant increase in melting point रहता है, बट इवन से ऑड पे जाते हुए इतना इंक्रीज आपको नहीं देखने को मिलता है। इंक्रीज होता है बट बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट इंक्रीज नहीं होता है। ठीक है जी, बिल्कुल बात क्लियर है। चलिए पंडित ऑर्गेनिक, आप फिजिकल की बात करें, जितने भी स्टूडेंट्स को फिजिकल करना है बिल्कुल आपका पहले ऑर्गेनिक खत्म होगा, साथ साथ में फिर आपका फिजिकल भी स्टार्ट होगा, इनऑर्गेनिक भी होगा, कोई आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल आपके पास ये आपका पूरा सिलेबस जो है बच्चों रहेगा। तो मेल्टिंग पॉइंट का बच्चों डिस्कशन कर लिया। अब आते हैं बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर। Boiling point depends on what? Boiling point again intermolecular forces पे डिपेंड करता है। नाउ इंटरमोलिकुलर फोर्सेस जो है हमारे पास, हमने क्या डिस्कस किया कि वैन डर वाल फोर्सेस ही होते हैं। अब आप देखो वैन डर वाल फोर्सेस की बच्चों एक इंटरेस्टिंग बात है कि अगर मेरे पास ऐसे लीनियर चेन रहती है तो वैन डर वाल फोर्स क्या होते हैं, ज्यादा हो पाते हैं, ज्यादा एक्ट कर पाते हैं। पर वही अगर मेरे पास क्या रहे, अगर मेरे पास यहां पर इस तरह का स्ट्रक्चर रहे, ठीक है, आ, कि सपोज ये है, ठीक है, एन पेंटेन की बात, एन पेंटेन और मैं नियो पेंटेन को कंपेयर करूं तो यहां पर आप देख सकते हो इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, इसको हम बोलेंगे कि यार ये तो हमारी मेन चेन है, ये तो हमारे पास मेन चेन हो गई, ठीक है, और ये जो मेन हमारे पास चेन है उसके ऊपर ही अपने पास ब्रांच लगी हुई है, उसके ऊपर ही हमारे पास क्या लगी हुई है, ब्रांच लगी हुई है। तो जो ब्रांच हमारे पास हाइड्रोकार्बन होते हैं उनका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है कंपेयर टू लीनियर। सिंपल सा पॉइंट याद रखना है फिजिकल प्रॉपर्टी का, ठीक है। Branch chain compounds have lower boiling point corresponding to straight chain isomers. Clear है वाली बात? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों हम यहाँ पर।
नेक्स्ट होता है डेंसिटी और solubility. Now this is again a point जो कि हमें बहुत सिंपल सा पॉइंट लगता है और हमें लगता है कि ये तो बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि आपके पास लाइक डिजॉल्व्स लाइक, पर इसका एप्लीकेशन जब क्वेश्चंस के अंदर आता है तो काफ़ी स्टूडेंट्स को समझ नहीं आ पाता है। ठीक है, कैसे? जैसे कि सपोज मैं बोलूं कि यार मेरे पास एक कार्बोक्सिलिक एसिड है और कार्बोक्सिलिक एसिड जो है सपोज मैंने उसको पानी में डिसॉल्व कर रखा है। अब पानी में डिसॉल्व करके मैंने उसका इलेक्ट्रोलिसिस कर दिया, कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस कर दिया, उससे क्या बनता है? एल्केन बनता है। अब आप क्या इस बात को सोच सकते हो कि बच्चों जब पानी के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड जाता है तो वो सॉल्यूबल होता है क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। बट जब कार्बोक्सिलिक एसिड को आप इलेक्ट्रोलाइज करके एल्केन में कन्वर्ट कर देते हैं तो वो पानी में सॉल्यूबल नहीं होता। अब ऐसी लैंग्वेज आपको क्वेश्चंस में लिखी हुई मिल जाएगी। तो this is the application which you have to understand कि अगर हम बच्चों ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स लेके चल रहे हैं जिसमें पोलर फंक्शनल ग्रुप्स हैं, वो अगर सॉल्यूबल हैं और आप किसी तरह से रिएक्शन करा के उसको किस में कन्वर्ट कर दें, ए पोलर या नॉन पोलर में कन्वर्ट कर दें, तो फिर वो सोल्यूशन से बाहर निकल के एक अलग लेयर बना लेते हैं। कैसे दिखती है वो लेयर, इसको ध्यान से देखो। अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि मेरे पास ये एन पेंटेन है और मैंने इसको पानी में जो है डालने की कोशिश करी तो क्या होगा, यहाँ पर मेरे पास दो अलग लेयर जो है वो क्रिएट हो जाएंगी। आप देख सकते हो ये एक ऊपर वाली लेयर है, नीचे वाली लेयर है। This is very practical application जो आपको लैबोरेटरी में भी समझ में आता है, क्वेश्चंस के अंदर भी दिया जाता है, राइट। बट वही चीज़ अगर मैं एन पेंटेन जो है उसको बेंजीन के अंदर डालूं तो मुझे क्या देखने को मिलेगा, तो मुझे सिंपल सा देखने को मिलेगा कि यार ये दोनों आराम से पूरा पूरा सोल्यूशन बना लेंगे एंड इनमें कोई दिक्कत नहीं होगी, राइट। ये चीज़ आपको जब एग्जाम में क्वेश्चन के फॉर्म में लिखी हुई आएगी तब आपको इसमें पूरा पूरा विजुअलाइजेशन यूज करना है, जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया, अमेजिंग विजुअलाइजेशन, ठीक है। और बच्चों यहाँ पर अगर डेंसिटी की बात करी जाए तो आपको सिंपल सा पता है कि यार जितने कार-, कार्बन के एटम्स इंक्रीज होंगे उतनी डेंसिटी इंक्रीज होगी, है ना। वो तो अपने पास सिंपल सा फंडा यहाँ पर है, राइट। चलिए बच्चा लोग आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है बच्चों हमारे पास chemical properties of alkanes. Chemical properties of alkane की अगर बात करी जाए तो बच्चों हमारे पास एल्केन्स बहुत ज़्यादा रिएक्शन शो नहीं करते हैं, उनकी एक ही प्राइमरी रिएक्शन है और इसके अलावा जो कि स्पेशली लैबोरेटरी के अंदर यूज़ करी जाती है, और बाकी जो रिएक्शन है वो जनरली आपके पास इंडस्ट्री में यूज़ करी जाती है, है ना। इसको ध्यान से सुनना, एल्केन्स बहुत ज़्यादा रिएक्शन शो नहीं करते और इसका रीज़न भी आपको समझ में आना चाहिए। एल्केन्स के अंदर क्या रहता है, सी एच बॉन्ड्स होते हैं और सी सी बॉन्ड होते हैं। नाउ ये क्या होते हैं, सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड होते हैं। सिग्मा बॉन्ड को तोड़ना भी मुश्किल होता है और ये पोलर भी नहीं होते हैं।
तो जो पोलर मॉलिक्यूल होते हैं वो आपके ज़्यादा आसानी से रिएक्ट करते हैं, नॉन पोलर मॉलिक्यूल को रिएक्ट कराना मुश्किल होता है। तो अगर हम रिएक्शन देखें, क्या प्राइमरी रिएक्शन एल्केन्स की हैं, ठीक है, तो उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो अपने पास आती है वो ये आती है कि किसी एल्केन को अगर हम रखते हैं C L two B R two इसकी प्रेजेंस में और सनलाइट की प्रेजेंस में रखते हैं तो अपने पास एल्काइल हैलाइड क्रिएट होता है। So this is the most important reaction for alkanes. आप जहां पर भी बच्चों किसी क्वेश्चन में देखें ए गोज टू बी और ए गोज टू बी में आपके पास सी एल टू सनलाइट या सनलाइट को एच न्यू के फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, ठीक है, एच न्यू। जहां पर भी आप ये लिखा देखें किसी क्वेश्चन में A goes to B sunlight H nu C L two B R two, आपको समझ में आना चाहिए कि most probably this reaction is talking about alkane to alkyl halide conversion. C L two H nu, ठीक है, ये जनरली यूज किया जाता है एल्केन को एल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट करने के लिए। और ये एक ऐसी रिएक्शन होती है बच्चों हमारे पास जो स्टार्टिंग पॉइंट होती है। कैसे स्टार्टिंग पॉइंट? जैसे अगर मैं एल्केन्स की रिएक्शन कराना चाहूँ, पर एल्केन्स रिएक्ट नहीं कर पाते बहुत ज़्यादा, ठीक है। एल्केन्स क्यों रिएक्ट नहीं कर पाते हमारे पास? एल्केन्स क्यों रिएक्ट नहीं कर पाते? बिकॉज एल्केन्स के अंदर पोलैरिटी नहीं रहती। तो हम क्या करते हैं, एल्केन्स को सबसे पहले हैलोजन से रिएक्ट करके एल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट कर देते हैं। Now this is non polar molecule and this is polar molecule. Polar molecule बहुत आसानी से रिएक्ट कर सकते हैं, बहुत सारी रिएक्शन शो कर सकते हैं। नॉन पोलर मॉलिक्यूल इतनी आसानी से रिएक्ट नहीं करते। यहां पर कैसे इन रिएक्शंस को याद किया जाए, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी थ्योरी ढंग से समझनी है। और जब भी आप ऑर्गेनिक पढ़ें, सबसे पहले बच्चों सबसे पहला जो मंत्र होता है ऑर्गेनिक समझने का वो यही होता है कि ऑर्गेनिक हमेशा हमेशा पेन और पेपर यूज करके ही आप जो है याद कर सकते हैं। आप जो भी यहाँ पर पढ़ते हैं उसको पेन और पेपर से जो है अपने हाथ से जब लिखेंगे और हाथ से ऐसे एरोज बनाएंगे, हाथ से हर इंटरमीडिएट को लिखेंगे, तो वो पहला स्टेप होता है ऑर्गेनिक याद करने का। सेकेंड स्टेप क्या होता है, प्रैक्टिस करना। आप ऑर्गेनिक की प्रैक्टिस उतनी ही जो है आपको रिक्वायर्ड है करना जितना आप मैथ्स के अंदर समझते हैं। आपको क्या मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन का अगर फॉर्मूला पढ़ा दूं तो क्या आप बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो क्वाड्रेटिक के? नहीं। क्यों? प्रैक्टिस, सबसे पहले प्रैक्टिस करोगे तो organic works as good as mathematics. Certain reactions हैं जो आपको याद रखनी है, जैसे मैथ्स के अंदर सर्टेन फॉर्मूले आपको याद रखने होते हैं, फिर उनको अप्लाई करना सीखना होता है। So you have to practice. Practice में जैसा कि मैंने बताया कि सबसे अच्छे टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए कौन से होते हैं बच्चों, जैसे अभी हम डिस्कस कर रहे थे A goes to B, B goes to C, C goes to D, इस तरह के जहां पर आपको दिए रहते हैं, जहां पर आपको ये एम, ठीक है, एन, इस तरह के रिएजेंट आपको गिवन हो, तो रिएजेंट्स याद रखने के लिए सबसे अच्छी रिएक्शन होते हैं ये टाइप की।
इस टाइप के जो भी आपको क्वेश्चंस मिले उनको यूज़ करिए ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे ऑर्गेनिक कन्वर्जन्स किए जाते हैं वो याद होंगे एंड उससे आपको यहाँ पर ऑर्गेनिक याद होगी। क्या ऑर्गेनिक सिर्फ आपको जो है ऐसे ही याद हो सकती है, डायरेक्टली बिल्कुल नहीं याद हो सकती है। ऑर्गेनिक जो है याद करने के लिए आपको काफ़ी काफ़ी मेहनत जो है वो करनी पड़ती है। पर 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 ठीक है, एक बात ध्यान से सुन लो, ऑर्गेनिक अगर तुमने ढंग से प्रिपेयर कर ली, ये आपके पास काम करता है एक ब्रह्मास्त्र की तरह। ठीक है, सबसे पहले जाओ, अगर तुमने ऑर्गेनिक ढंग से प्रिपेयर कर रखी है तो चाहे मेन में जाओ चाहे एडवांस में, सबसे पहले इस ब्रह्मास्त्र को चलाओ और जो है पेपर को अपना ख़त्म कर दो। कम से कम ऑर्गेनिक का मुश्किल से 10 से 15 मिनट लगते हैं, मेन का पेपर 10 मिनट के अंदर ऑर्गेनिक तुम्हारी ख़त्म हो जाएगी, अच्छे खासे मार्क्स तुम्हारे आ जाएंगे। एडवांस का पेपर भी अगर तुम लेके चलते हो, ऑर्गेनिक का बहुत आसानी से क्रैक होता है। ऑर्गेनिक ऐसा तुम्हारे पास ब्रह्मास्त्र की तरह काम करता है। ठीक है, बस इसको प्रिपेयर कर लो ढंग से। एंड ऑर्गेनिक स्टार्टिंग में पेन देता है बट इसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है। और ये और किसी पार्ट पे JEE के सिलेबस पे अप्लाई नहीं होता है, ना तो फिजिक्स पे अप्लाई होता है, ना मैथ्स पे अप्लाई होता है, ना ही मैं बोलूँगा कि आपके पास ये फिजिकल Chemistry पे अप्लाई होता है। ठीक है, बट ये ऑर्गेनिक पे ज़रूर अप्लाई होता है। ढंग से प्रिपेयर कर लिया, मेन और एडवांस दोनों फोड़ के आ जाओगे। चलिए, तो जैसे कि बच्चों हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे कि हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम यहाँ पर एल्केन्स की रिएक्शन बहुत आसानी से नहीं करा पाते, इसलिए जनरली हम यहाँ पर सब्सटीट्यूशंस का यूज करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर सब्सटीट्यूशन कराते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि हाइड्रोजन मेरे पास कार्बन पे लगा हुआ एक ग्रुप है, ये हाइड्रोजन हटके जब मेरे पास क्लोरीन आ गया तो उसको क्या बोलते हैं, सब्सटीट्यूशन। ठीक है, सब्सटीट्यूशन, यस। <clears throat> फिजिकल भी करेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, फिजिकल भी करेंगे। ठीक है, क्योंकि क्या है अपने को क्रैश कोर्स तो जो है मैंने लॉन्च इसलिए कराया कि यार पूरा पूरा तो कराना ही है। ठीक है, तो जब पूरा पूरा कराना है तो अपने पास बस एक लिमिटेड टाइम है, उसके अंदर मैक्सिमम तरीके से आपका फिजिकल जो है, इनऑर्गेनिक जो है, ऑर्गेनिक जो है, वो सबका सब आपका कंप्लीट किया जाएगा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पर ये सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है, सब्सटीट्यूट है ना, सब्सटीट्यूट टीचर जानते हो ना, जैसे तुम्हारे पास आते हैं, है ना, स्कूल में सब्सटीट्यूट टीचर आते होंगे, एक टीचर नहीं है तो दूसरा टीचर आ गया, तो सब्सटीट्यूशन इज एक चीज़ को हटा के दूसरी चीज़ लगा दी, सब्सटीट्यूशन। सो एल्केन्स के अंदर सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस जो हैं वो कराई जाती हैं and the most common is halogenation reaction. अभी हैलोजनेशन रिएक्शन में आपको क्या ध्यान रखना है, हैलोजनेशन रिएक्शन बच्चों आपके पास किस तरीके से होती है। जैसे सपोज मेरे पास ये मीथेन है, क्लोरीन मैंने डाला सनलाइट की प्रेजेंस में, एक क्लोरीन यहाँ पर आगे लग गया। सी एच फोर है, ब्रोमीन मैंने यहाँ पर डाला सनलाइट की प्रेजेंस के अंदर, ब्रोमीन जो है मेरे पास यहाँ पर आके लग गया, एक एक मेरे पास इस तरीके से आके लग जाएंगे। इसके लिए बच्चों हमारे पास सनलाइट की ज़रूरत है, जिसको एच न्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, या फिर या फिर एक और ऑल्टरनेट है यहाँ पर कि आप सनलाइट अगर नहीं यूज कर रहे तो हाई टेम्परेचर यूज करिए 523 से 773 केल्विन का। ये टेम्परेचर भी अगर आप यूज करेंगे तो आपके पास यहाँ पर जो है वो हो जाएगा, ठीक है। <laughs> गेम्स क्लास, गेम्स क्लास का सब्स्टिट्यूशन हो जाता है ऑब्वियसली, वो तो जो है, है ना, तब तो सारे बच्चे जो है पागल हो जाते हैं अगर उनको गेम्स नहीं खेलने दे जाते हैं तो, ठीक है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ठीक है, उससे बहुत गुस्सा आता है। और स्पेशली जब रिसेस जो है, है ना, रिसेस के अंदर जो है कुछ काम करवा लिया जाता है तब तो भाई, तो अपने टीचर्स को ज़रूर बोला करो भाई गेम का पीरियड मत खाओ हमारा, ठीक है। तो बच्चों इसी के साथ आपको ये देखने को मिल रहा है कि अपने पास HCl और HBr जो है वो प्रोड्यूस हो रहे हैं, है ना। अब जल्दी से क्या करते हैं, इस रिएक्शन का हम यहाँ पर देख लेते हैं कि यार कौन सी लिमिटेशंस हैं। तो क्लोरीन, ब्रोमीन, ठीक है, ये आपके हेलोजनेशन रिएक्शन देते हैं। क्या आपके हेलोजनेशन नहीं देता, इस चीज को ध्यान से सुन लो। आयोडीन बच्चों आपके पास जो है वो डायरेक्टली रिएक्शन नहीं देगा, ऐसा नहीं होगा कि आप आई टू एच न्यू करके लिखेंगे तो आपके पास ये रिएक्शन हो जाएगी, नहीं। पर अगर आपको आयोडीनेशन कराना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आयोडिक एसिड, नाइट्रिक एसिड, ठीक है, ये यूज करना पड़ेगा। Iodic acid is H I O three या फिर एच एन ओ थ्री, ये आप एच आई की प्रेजेंस में यूज करेंगे और फिर जो है आप यहाँ पर जो आयोडीन प्रोड्यूस हो रहा है उसके थ्रू ये रिएक्शन फिर भी करा सकते हैं। डायरेक्टली एच न्यू से आई टू एच न्यू से रिएक्शन नहीं होता। So this is the first limitation, right. Second limitation is fluorination. Fluorination जो है बच्चों हमारे पास अगर करा जाए, that is F two H nu करा जाए, अब ये रिएक्शन हो तो जाती है, ठीक है, पर क्या होती है, एक्सप्लोजिव रिएक्शन होती है, ठीक है, बूम बूम हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो बूम बूम जो हो जाता है तो इसलिए ऑब्वियसली ये फ्लोरिनेशन रिएक्शन कहाँ नहीं कराते, लैबोरेटरी में तो नहीं कराते, ठीक है। पर मैं तुम्हें ऐसा कोई आइडिया नहीं देना चाहता कि तुम जो है अपने स्कूल की लैब में जाके ये ट्राई करो, ठीक है, क्योंकि बच्चों को तो मज़ा आता है, है ना, बूम बूम करने में, बट मत करना, ठीक है। तो बच्चों होता क्या है, एफ टू एच न्यू, ये आपकी जो फ्लोरिनेशन रिएक्शन ये हो जाती है, है ना, बट क्या होता है, फ्लोरिनेशन रिएक्शन हो जाती है but it is explosive reaction, तो लैबोरेटरी के अंदर ये नहीं कराई जाती। तो देखिए आपकी जो दुनिया है वो कितनी आसान हो गई है कि जब हेलोजिनेशन रिएक्शन की बात आएगी तो या तो C L two H nu लिखा होगा या B R two H nu लिखा होगा। हो सकता है आपसे कभी मेन के अंदर ये पूछ लिया जाए, but generally iodination reaction questions में बहुत ज़्यादा यूज नहीं आती है। हाँ, डायरेक्टली पूछ सकते हैं कि आयोडीनेशन कराना है तो कौन सा रिएजेंट यूज करना है, तो iodic acid and nitric acid आपको यूज करना है, ठीक है। तो बच्चों इसलिए जैसा हमने बोला कि यार फ्लोरीन जो है वो अपने पास क्या होता है, बहुत हाईली रिएक्टिव होता है, तो आपको ये ऑर्डर याद रखना है, हेलोजिनेशन का order F two C L two B R two I two, इस तरीके का आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है जी।
तुम्हारा फंडा क्लियर हो गया हैलोजनेशन रिएक्शन के अंदर क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है और रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या है। अब जल्दी से ध्यान से ध्यान से जो है बिल्कुल मैं आपको ये दिखाता जाता हूँ कि स्टेप्स क्या हैं। ध्यान से स्टेप देखते जाना, बहुत सिंपल सिंपल से आपके स्टेप्स हैं बच्चों। सबसे पहले क्या होता है, क्लोरीन का मॉलिक्यूल सनलाइट की प्रेजेंस में उसका बॉन्ड ब्रेक होता है एंड इट कन्वर्ट्स इनटू इस तरह के रेडिकल्स के फॉर्म में, ठीक है। ये आपके पास इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो हम दिखा रहे हैं सिंगल सिंगल रेडिकल के फॉर्म में आपके पास आ गया। सेकेंड स्टेप हमारे पास क्या होता है, सेकेंड स्टेप के अंदर हमारे पास यहाँ पर ये जो C H four suppose alkane मैंने कोई लिया है, ठीक है, और फिर अब हमारे पास ये रेडिकल्स हैं, ठीक है, तो ये जो रेडिकल है वो अपने एल्केन के पास जाता है और उस एल्केन को रेडिकल में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, एल्केन को रेडिकल्स में कन्वर्ट कर देता है, राइट। तो ये रेडिकल अपने पास क्या बना, ये अब एल्केन का रेडिकल बन गया। सबसे पहला रेडिकल किसका बना था, हैलोजन का बना था। वो हैलोजन का रेडिकल आया और उसने एल्केन को भी एक रेडिकल में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्या होता है बच्चों हमारे पास, ये जो रेडिकल है अब एल्केन का रेडिकल, ये दूसरे क्लोरीन के मॉलिक्यूल से रिएक्ट करता है और एक क्लोरीन को अपने पास खींच लेता है, ठीक है, और एक क्लोरीन को अपने पास खींच के यहां पर ये क्या बन गया आपके पास, एल्काइल हैलाइड बन गया, which is the desired product. और वापस से एक आपके पास क्लोरीन का रेडिकल बन गया, हैलोजन का रेडिकल बन गया, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। क्वेश्चंस भी इसके ऊपर होंगे बच्चों आपके पास मंडे को, ठीक है, नेक्स्ट मंडे को आपका सेशन है hydrocarbons के ऊपर पीवाईक्यूज का, ठीक है। तो आपके पास hydrocarbons, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स, इनके पीवाईक्यूज जो हैं वो मैं अलग से डिस्कस कर रहा हूँ, आप जो है प्लेलिस्ट के अंदर यहाँ पर जाके देख सकते हैं, आप जो है जितने भी लाइव लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं। आपके ऑर्गेनिक के पीवाईक्यूज, ऑर्गेनिक का पूरा क्रैश कोर्स, ये पूरा पूरा रन हो रहा है। तो आप सारे लेक्चर्स को बिल्कुल ध्यान से देखने के लिए क्या करिए, सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जो है वो भी दबा दीजिए, ठीक है जी। चलिए तो बच्चों हमने क्या देखा अभी यहाँ पर, हमने यहाँ पर दो टाइप के स्टेप्स देखे। पहला स्टेप था कि आपके पास क्लोरीन का मॉलिक्यूल रेडिकल में कन्वर्ट हुआ। नेक्स्ट हमने देखा कि अपने पास ये क्लोरीन का रेडिकल जो बना वो हैलोजन से रिएक्ट करके इस तरह से एल्केन रेडिकल क्रिएट कर रहा है। फिर एल्केन का रेडिकल आपका क्लोरीन मॉलिक्यूल से रिएक्ट करके यहाँ पर एल्काइल हैलाइड बना रहा है, राइट। ये बात आपको समझ में आ गई। चलिए अब बच्चों नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है, नेक्स्ट हमारे पास होता है कि जो हमारे पास ये क्लोरीन रेडिकल है, ठीक है, ये हो सकता है किसी दूसरे क्लोरीन रेडिकल से टकरा जाए और वापस से Cl2 मॉलिक्यूल के अंदर कन्वर्ट हो जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है बच्चों हमारे पास कि CH3 रेडिकल जो है वो दूसरे CH3 रेडिकल से टकरा के इस तरीके से CH3 CH3 बना ले, अब ये हो गए हमारे किस टाइप के स्टेप्स हमें हैलोजनेशन रिएक्शन में देखने को मिलते हैं। बट हमें अब यहाँ पर क्या समझना पड़ेगा, हमें बच्चों यहाँ पर ये समझना पड़ेगा कि ये जो स्टेप्स हैं वो कितनी बार होते हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो होता है बच्चों कि आपके पास हैलोजन है और हैलोजन जो है बच्चों किसमें आपके पास कन्वर्ट हो जाए, रेडिकल में कन्वर्ट हो जाए। ये सबसे फर्स्ट स्टेप होता है इस रिएक्शन को स्टार्ट करने का। इसको बोला जाता है initiation step, chain initiation step. Initiate हो रहा है, आपकी रिएक्शन का फर्स्ट स्टेप यहां पर हो रहा है ये रेडिकल क्रिएट होना, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है, चेन प्रोपोगेशन स्टेप। अब ये जो आपके दो स्टेप्स लिखे हुए हैं, ये बच्चों आपके पास जो दो स्टेप्स लिखे हुए हैं इनको हम बोलेंगे चेन प्रोपोगेशन स्टेप, ठीक है। चेन प्रोपोगेशन स्टेप में हमने क्या बोला कि भाई हमारे पास जो इनिशिएशन में रेडिकल बना था उससे एक नया रेडिकल क्रिएट हुआ, ठीक है, वो रेडिकल वापस से रिएक्ट कर रहा है और एक और नया रेडिकल जो है वो क्रिएट कर रहा है। अब आप इस चीज को समझो कि बच्चों यहां पर ये वर्ड्स क्यों यूज किए गए हैं, इनिशिएशन और प्रोपोगेशन। इनिशिएशन का मतलब होता है हमारे पास कोई चीज स्टार्ट होना, ठीक है। प्रोपोगेशन का हमारे पास क्या मतलब होता है, कोई चीज जो है वो आगे बढ़ते जाना। जैसे अगर मैं बोलूं कि यार मेरे पास कोई चीज इनिशिएट हुई है तो कोई चीज मेरे पास स्टार्ट हुई है, है ना। जैसे हमारे पास मैं बोलूंगा कि यार लेक्चर जो है मैंने स्टार्ट करा, लेक्चर इनिशिएट करा, फिर लेक्चर जैसे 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 चलता जा रहा है तो लेक्चर क्या हो रहा है, प्रोपोगेट होता जा रहा है। तो जो हमारे पास यहाँ पर चेन प्रोपोगेशन स्टेप होता है, ये जो दो स्टेप्स होते हैं, ये ऐसा नहीं होता है कि ये एक बार हुआ और ये एक बार हुआ और खत्म हो गया, नहीं। ये अपने पास क्या होता है बच्चों, रिपीटेटिव स्टेप्स होते हैं। रिपीटेटिव का मतलब कि ये जो Cl रेडिकल बना ये अब किसी नए CH4 मॉलिक्यूल के पास जाएगा, वहां पर CH3Cl क्रिएट होगा, ठीक है, और साथ में Cl रेडिकल क्रिएट होगा। फिर ये Cl रेडिकल वापस से किसी CH4 मॉलिक्यूल्स के पास जाएगा, फिर CH3Cl और Cl रेडिकल क्रिएट होगा, और ये आपकी एक चेन की तरह यहां पर बन जाती है। क्या बन जाती है, एक चेन बन जाती है, ठीक है, कि कंटिन्यूअसली आपके पास Cl रेडिकल क्रिएट होते जा रहे हैं, वो आपके पास CH3Cl बना रहे हैं और वापस से Cl रेडिकल हो रहा है। तो ये हमने सपोज मैं बोल रहा हूं कि यार मैंने चेन जो है वो इनिशिएट करी। अब अगर मेरे पास ये जो चेन इनिशिएशन स्टेप है, ठीक है, अगर ये चेन इनिशिएशन स्टेप मैं बोल रहा हूं कि यार मेरे पास एक, एक मॉलिक्यूल, ठीक है, एक मॉलिक्यूल जो है किसका, Cl2 का, अगर वो मेरे पास एक चेन इनिशिएशन स्टेप जो है वो देता है, है ना, तो ये जो मेरे पास यहां पर एक इनिशिएशन स्टेप हुआ, इनिशियल इनिशिएशन स्टेप, उसके बाद जो चेन प्रोपोगेशन होते हैं वो आपके पास क्या होते हैं, चार से पांच हजार हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं अपने पास, चार से पांच हजार हो जाते हैं।
ठीक है, तो चार से पांच हजार बार आपके चेन प्रोपोगेशन स्टेप होते हैं, एक आपका चेन इनिशिएशन स्टेप के बाद। रिपीटेटिवली आपके रेडिकल्स क्या करते हैं, एक रेडिकल प्रोडक्ट बनाता है और नया रेडिकल क्रिएट होता है, फिर वो रेडिकल वापस आपका प्रोडक्ट बनाता है और आपके पास इस तरीके से चेन प्रोपोगेट हो जाती है। हो सकता है इस बीच में कहीं कहीं, ठीक है, हो सकता है इस बीच में कहीं ना कहीं आपके पास कोई सीएल रेडिकल एल्केन से ना टकरा के क्या कर ले, एल्केन से ना टकरा के खुद से ही यहां पर टकरा जाए। जब ऐसे टकरा जाता है तो हम बोलेंगे कि वो रेडिकल आपका अब एक मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो ये क्या हो गया, आपकी चेन टर्मिनेट हो गई। आपकी क्या हो गई यहां पर, ये चेन टर्मिनेट हो गई, खत्म हो गई। तो चेन कहां से स्टार्ट होती, Cl2 के Cl रेडिकल में कन्वर्ट होने से। वो Cl रेडिकल आपका प्रोडक्ट बना रहा है, फिर वापस से प्रोडक्ट बना रहा है, फिर वापस प्रोडक्ट बन रहा है, फिर प्रोडक्ट बन रहा है, फिर प्रोडक्ट बन रहा है। कहीं जाके हो सकता है वो रेडिकल खुद से टकरा जाए और आपका यहाँ पर क्या बना ले, जो है चेन को खत्म कर दे। वेरी सिमिलरली ऐसा भी हो सकता है कि जो आपका सी एस थ्री रेडिकल है वो आपस में टकरा के क्या हो जाए, C S three C S three create करते हैं। So this is again chain termination, chain terminate हो गई। क्या आपको अब ये सारे के सारे स्टेप्स जो है बच्चों वो क्लियर हो गए हैं? ठीक है। अच्छा, एक और ध्यान, ध्यान रखिएगा कि अगर मैं यहाँ पर रिएक्टिविटी की बात करता हूँ, अगर मैं रिएक्टिविटी की बात करता हूँ तो F radical, C L radical, B R radical, I radical, इस तरीके से आपके पास ये रिएक्टिविटी ऑर्डर यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये जो है बच्चों हमारे पास रिएक्टिविटी है ना, इसमें अगर हम देखते हैं तो ये जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, है ना, जैसे F radical, C L radical, B R radical, I radical, ये मैं डिस्कस कर रहा हूँ, तो ये हमारे पास जो है रिएक्टिविटी क्यों होती है, तो ये रिएक्टिविटी इसलिए बिकॉज जो बॉन्ड फॉर्मेशन एनर्जी है वो फ्लोरीन की क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, आयोडीन की बॉन्ड फॉर्मेशन हमारे पास जो है कम रहती है, तो उसी के कॉरेस्पॉन्डिंग हमें रिएक्टिविटी भी जो है यहाँ पर देखने को मिल जाती है, राइट। चलिए, ये हो गई बच्चों हमारे पास एल्केन की एक टाइप की रिएक्शन। ठीक है, दूसरी reaction very commonly known reaction, combustion. Alkane जो है उसमें आग लगा दो, ठीक है, मीथेन है, इथेन है, उसमें आग लगाओगे जल जाएगी, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या प्रोड्यूस करेगी, हमारे पास CO2 और H2 जो है वो प्रोड्यूस करेगी। ठीक है, अगर हम एक जनरल रिएक्शन की तरह इसको लिखना चाहें तो हमारे पास क्या रहता है, C X H Y plus X plus Y by four O two gives X C O two plus Y H two.
ठीक है, तो C two H six plus seven O two gives four C O two plus six H two. General reaction है, ठीक है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब कुछ ऐसी रिएक्शन है बच्चों जो कि आपके इंडस्ट्री के अंदर ज़्यादा यूज़ करी जाती हैं, इंडस्ट्री के अंदर ज़्यादा यूज़ करी जाती हैं। ये रिएक्शन बहुत ही स्पेसिफिक है, these are very specific. आप हर हाइड्रोकार्बन पे इसको अप्लाई नहीं कर सकते, कुछ ही हाइड्रोकार्बन इस तरीके से रिएक्शन शो करते हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूं यहां पर मीथेन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, presence of copper 523 kelvin 100 ATM methanol बनाता है। This is a very specific reaction for methane, ठीक है। वही मीथेन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और मॉलिब्डेनम ऑक्साइड की प्रेजेंस में मीथानल बनाता है, HCHO, very specific reaction. वही मीथेन अगर मैंगनीज एसिटेट की प्रेजेंस में रखा जाए तो वो हमारे पास मीथेनोइक एसिड जो है वो प्रोड्यूस करता है। ध्यान रखना, ये अब जरूरी नहीं है कि इथेन ये रिएक्शन दे, प्रोपेन ये रिएक्शन दे, these are very specific reaction. इनके जो रिएक्टेंट्स हैं और इनके जो कैटलिस्ट हैं, उनकी जो कंडीशंस है वो बहुत स्पेसिफिक है, ठीक है। ये बात जो है अपने पास समझ में आ रही है। तो क्या बच्चों हमारी जो है ये स्पेसिफिक रिएक्शन आपने देख ली है, समझ में आ गया है। अगेन ऐसी रिएक्शन जो कि इंडस्ट्री में यूज करी जाती है वो होती है isomerisation of alkenes. Isomerisation of alkene कैसा है, ध्यान से देखो। जैसे हमारे पास 6 कार्बन का एन हेक्सेन है, इसको A L C L three की प्रेजेंस में हीट करने पर बच्चों हमारे पास 2 मिथाइल पेंटेन क्रिएट हो सकता है या 3 मिथाइल पेंटेन क्रिएट हो सकता है। इस तरह के प्रोडक्ट्स अपने को देखने को मिलते हैं।
ठीक है, आइसोमराइजेशन रिएक्शन में एक लंबी कार्बन की चेन के एल्केन को, हाइड्रोकार्बन को लेके AlCl3 और HCl गैस की प्रेजेंस में जब हीट किया जाता है तो छोटे चेन के अपने को हाइड्रोकार्बन मिल जाते हैं, आइसोमर होते हैं। इसका मतलब नंबर ऑफ कार्बन तो सेम रहेंगे, जस्ट दैट वहां पर आपके क्या रहेंगे, आपके चेन आइसोमर, पोजीशन आइसोमर, ये सब क्रिएट होते हैं। ठीक है जी, ये बात समझ में आती है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है बच्चों एरोमेटाइजेशन रिएक्शन। ठीक है, एरोमेटाइजेशन के अंदर क्या होता है, एन हेक्सेन है, ठीक है, या फिर मेरे पास एन हेप्टेन है, इनसे मेरे पास एरोमेटाइज होके बेंजीन रिंग जो है वो प्रोड्यूस होती है। क्या होती है मेरे पास, बेंजीन रिंग प्रोड्यूस होती है। जैसे अगर मैं बोलूं कि यार ये मेरे पास एन हेक्सेन है, उसी तरीके से अगर मेरे पास सी सेवन एच सिक्सटीन, ठीक है, ये मेरे पास एन हेप्टेन है, इससे मेरे पास क्या प्रोड्यूस होगा in presence of C R two O three seven seventy three kelvin ten twenty eight M, तो मेरे पास छह कार्बन का बेंजीन और साथ में एक सी एस थ्री ये प्रोड्यूस हो जाएगा। So these are aromatic compounds. ठीक है, बेंजीन हमारे पास क्या होता है, एरोमेटिक कंपाउंड होता है, ये हमारे पास यहां पर प्रोड्यूस होता है। ठीक है, कंडीशंस ध्यान रखना, सी आर टू ओ थ्री की प्रेजेंस में होता है, high temperature and moderate pressure में ये अपने पास होता है एरोमेटाइजेशन। ठीक है भाई, फिर reaction of alkanes with steam. Steam की प्रेजेंस में क्या होता है, आप मीथेन को एच टू ओ की प्रेजेंस में, स्टीम प्रेजेंस में रखते हैं निकल कैटलिस्ट में, तो कार्बन मोनोऑक्साइड आपके पास प्रोड्यूस होता है। ठीक है, कार्बन, बस इस पे ध्यान दो, आपके पास क्या रिएक्शन लिखी हुई है ये आप जो है यहाँ पर सुनते जाओ, और इन रिएक्शंस को जो है जितना, और ये स्पेसिफिक रिएक्शन जो है बच्चों, जैसा मैंने आपको बताया कि रिएक्शन इंडस्ट्री में यूज करी जाती हैं, ये आपको ऐसे सिंथेसिस क्वेश्चन में ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है ना, ये सिंथेसिस क्वेश्चन में ज़्यादा नहीं मिलती, ये आपको यहीं आप पर यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलती है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों पायरोलिसिस ऑफ एल्केन्स। पायरोलिसिस का मतलब क्या होता है, हीट की प्रेजेंस में तोड़ देना, पायरोलाइसिस, हीट ब्रेकडाउन। हीट की प्रेजेंस में ब्रेकडाउन में आपको क्या देखने मिलता है, बहुत ही स्पेसिफिक एग्जांपल आपके एनसीईआरटी का, जो कि डायरेक्टली आपसे जो है एग्जाम में पूछा गया है कि अगर डोडेकेन को प्लैटिनम ए एल टू थ्री की प्रेजेंस में हीट किया जाए तो हेप्टेन, पेंटेन और दूसरे माइनर प्रोडक्ट्स आपके पास प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, इसको बच्चों हम बोलते हैं पायरोलिसिस ऑफ एल्केन। और यहाँ पर आपके बड़े जो यहाँ पर एल्केन्स हैं वो ब्रेकडाउन होके छोटे एल्केन और एल्कीन जो है बच्चों यहाँ पर आपके प्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक है, आपके यहाँ पर एल्कीन जो है वो यहाँ पर प्रोड्यूस कर रहे हैं।
ध्यान रखिएगा कि इस तरीके से जो हमारे पास कैटलिस्ट की प्रेजेंस में ब्रेकडाउन होता है उसको कैटालिटिक क्रैकिंग भी बोला जाता है। कैटालिटिक क्रैक, क्रैक करना, छोटा तोड़ देना। तो ये जो क्रैकिंग है ये पेट्रोल कैरोसिन ऑयल जो है, ठीक है, उसका यूज उसका करा जाता है, पेट्रोल का जो है करा जाता है ताकि ऑयल या पेट्रोल गैस आपके पास प्रोड्यूस हो सके। Now these are very very specific reaction, ये हर क्वेश्चन में आपको यूज नहीं मिलेगी। इनफैक्ट मैक्सिमम क्वेश्चन के अंदर आपको ऐसी कोई भी रिएक्शन जो है वो देखेगी ही नहीं यूज होते हुए। These are very specific reaction. Directly आपसे ये पूछा जा सकता है कि यार डोडेकेन को अगर मैं इस प्रेजेंस में रखूं तो क्या होगा, पर ऐसा नहीं होगा कि आपसे पूछ लिया जाए हेक्सेन को अगर मैं ऐसे रखूं तो क्या होगा, हेप्टेन को ऐसे रखूं तो क्या होगा, ये नहीं पूछा जाता। ठीक है, वेरी वेरी स्पेसिफिक। ऑक्सीडेशन मतलब रिमूवल ऑफ एच एटम। ठीक है, आइसोमराइजेशन का मतलब क्या है? आइसोमराइजेशन हमारे पास क्या आइसोमर बनना, जैसे अगर मैं बोल रहा हूँ कि यार एन हेक्सेन है मेरे पास, ठीक है, अगर मेरे पास यहाँ पर एन हेक्सेन है तो <clears throat> N hexane in presence of A L C L three H C L क्या करता है, छह कार्बन की चेन है वो मेरे पास पाँच कार्बन की चेन और एक सब्स्टिट्यूएंट इस फॉर्म में कन्वर्ट हो गई, पाँच कार्बन की चेन एक सब्स्टिट्यूएंट इस फॉर्म में कन्वर्ट हो गई। दिस इज आइसोमराइजेशन। ठीक है, so this is again a very specific reaction. हर जगह आपको नहीं मिलेगा ये यूज होता हुआ। ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? अगर डायरेक्टली एनसीईआरटी का ये वाला टेक्स्ट उठा के आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, वही आपको जो है आइसोमराइजेशन का क्वेश्चन मिल सकता है। हर जगह आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। ऑक्सीडेशन का मतलब, ठीक है, इस तरह का आपको देखने को मिलता है। ठीक है, चलो फिर आपके पास बच्चों यहाँ पर क्या आते हैं, फिर आपके पास यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, कि बच्चों इसके अंदर आपका हायर बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा। आपके पास यहाँ पर अलग-अलग टाइप के जो है एल्केन्स गिवन है, इसमें आप बताइए कि यार यहाँ पर आपके पास किस तरीके के ये देखने को मिलेगा। ठीक है जी, यस, आपके पास तो हम देख सकते हैं बच्चों यहाँ पर, हम देख सकते हैं बच्चों यहाँ पर कि आपके तीन टाइप के मॉलिक्यूल गिवन है। सबसे लंबा जो मॉलिक्यूल है, सबसे ज्यादा कार्बन चेन का, उसके अंदर क्या मिलेगा आपको, हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो यहाँ पाँच कार्बन की चेन है, यहाँ एक दो तीन कार्बन की चेन है, एन पेंटेन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, और यहाँ पर अपने पास एक दो तीन चार, चार कार्बन की चेन है और ये मिथाइल लगा हुआ है, ठीक है। तो हमें क्या दिख रहा है यहाँ पर, ये अपने पास इस तरीके से पाँच कार्बन की चेन जो है वो हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। क्लियर है वाली बात। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, एनसीईआरटी में समझ नहीं आ रहा। अरे बिल्कुल सब कुछ दिया हुआ है, बस उसको ऐसे एक्सपेंड करके लिख लो, ऐसा हाथ से लिख, लिख के करोगे ना। अभी देखो दिक्कत क्या है, दिक्कत हमेशा एनसीईआरटी की है क्या है कि उनको जो है शायद पेपर बचाने थे। <laughs> ठीक है, एनसीईआरटी को लगा कि यार वो क्या है Chemistry के बुक बनाते हुए सारे पेपर जो है बचा लेंगे, तो उन्होंने हर चीज़ को Chemistry की बुक के अंदर इतना कंसाइज करके लिखा है, इतना जो है ऐसे छोटी-छोटी लाइन में पता नहीं उन्होंने जो है पूरे के पूरे पैराग्राफ बना दिए हैं कि आपको पढ़ने में हमेशा दिक्कत जो है वो होती है। आई अंडरस्टैंड एनसीईआरटी एक ऐसी बुक नहीं है जो कि डायरेक्टली स्टूडेंट जो है वो पढ़ सकता है Chemistry की, पर एनसीईआरटी की एक ऐसी बुक है जिसके बाहर आपका क्वेश्चन नहीं आता है मेन के अंदर, और एडवांस भी अगर देखा जाए तो 90% आपके पास जो है एनसीईआरटी में से आता है। तो इसलिए आपका एनसीईआरटी एक ऐसी बुक बन जाती है इसमें आपको जो है थोड़ा बहुत यहाँ पर दिक्कत का सामना पड़ सकता है। ठीक है, तो अभी बच्चों हमारे पास जैसे यहाँ पर क्या था, फ्लोरीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, है ना। आई थिंक फ्लोरीन का अपने पास सबसे ज़्यादा है। ठीक है, अच्छा ये अपने पास अभी हो नहीं पाया। ठीक है, ब्रोमीन ऊपर आएगा, आयोडीन नीचे आएगा, but that was the basic idea. चलो आगे चलते हैं। Which of the following alkanes exist in gaseous form? ठीक है, यस प्रणीत आपका बिल्कुल सही है। गैसियस फॉर्म में बच्चों हमारे पास क्या क्या एग्जिस्ट करते हैं, मल्टीपल चॉइस है आपके पास। ठीक है, तो हमारे पास बच्चों कौन से होते हैं, चार कार्बन तक के, चार कार्बन तक के जो होते हैं हमारे पास, that is ethane and butane, ये गैसियस फॉर्म में मिलते हैं। उसके आगे हमारे पास लिक्विड हो जाते हैं, और उससे अगर हम 18 कार्बन से ऊपर जाएं तो अपने को सॉलिड्स जो हैं वो देखने को यहाँ पर मिलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारे पास क्या है, in which of the following solvent are alkanes insoluble. Alkanes किसमें इनसॉल्युबल रहते हैं, पोलर मॉलिक्यूल के अंदर इनसॉल्युबल होते हैं। कार्बन टेट्राक्लोराइड, ईथर, बेंजीन, ये सारे के सारे नॉन पोलर हैं। नॉन पोलर में नॉन पोलर सॉल्युबल होते हैं, पोलर में नॉन पोलर सॉल्युबल आपके पास नहीं होते। ठीक है, चलिए तो ये हो गया बच्चों हमारे पास सारे का सारा एल्केन्स का डिस्कशन। नेक्स्ट हम आ गए हैं अपने पास नेक्स्ट टॉपिक पे, विच इज द एल्कीन्स। ठीक है, तो एल्केन्स हमने यहां पर जो पढ़ा, एल्केन्स जो बच्चों हमने यहां पर पढ़ा वो अपने आप में एक पूरा का पूरा टॉपिक है hydrocarbons का। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आ रहे हैं विच इज एल्कीन्स, उसका नेक्स्ट टॉपिक है एल्काइंस, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जो है वो पढ़ेंगे। ठीक है, यस, चलो अब यहाँ पर ये जो है अपने पास एल्कीन्स, इसके बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन आया सर वो प्रोजेक्शंस जो हैं उसका क्या हुआ, तो वो सब हमने कहाँ डिस्कस करें, प्रोजेक्शंस वगैरह जो हैं वो हमने जब आइसोमर्स डिस्कस कर रहे थे तो डिस्कस किए थे यार, सौ हॉर्स प्रोजेक्शन होता है, न्यूमैन प्रोजेक्शन होता है, कॉन्फॉर्मेशन, ठीक है। नहीं नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पर ये हम जो है डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। कहाँ पर, ये जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं आइसोमर्स के ऊपर, और आइसोमर्स के अंदर थोड़ा प्रोजेक्शंस के ऊपर है ना, और साथ में जो हमारे पास आर एस कॉन्फ़िगरेशन है, जो हमारे पास ई जेड कॉन्फ़िगरेशन है, इसके ऊपर एक और लेक्चर जो है बच्चों हम लेंगे जिसमें हम कॉन्फ़िगरेशंस लिखना जो है वो सीखेंगे, ठीक है। चलिए, एल्कीन्स जो है बच्चों हमारे पास इस तरह के मॉलिक्यूल होते हैं जिसमें आपके डबल बॉन्ड जो है वो आपको देखने को मिल रहे हैं, और ये जो आपके पास डबल बॉन्डेड मॉलिक्यूल होते हैं इनको हम अनसैचुरेटेड बोल रहे हैं। जनरल फॉर्मूला होता है सी एन एच टू एन, ठीक है। और अब ये होता क्या है बच्चों, ये डबल बॉन्ड अपने पास जो होता है, ये जो डबल बॉन्ड होता है ये कैसे बना होता है, इस तरह का अपने पास दो पाई ऑर्बिटल मिला के पाई बॉन्ड जो है वो बना रहे होते हैं। अब पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स जो हैं बच्चों वो हम जैसे डिस्कस कर चुके हैं वाइल डिस्कसिंग रेजोनेंस, कि रेजोनेंस जो होता है उसमें पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व होते हैं। क्यों होते हैं? बिकॉज ये बहुत आसानी से मूव कर सकते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से अगर मैं किसी भी एल्कीन या एल्काइन का पाई बॉन्ड देखता हूं तो इन पे यहां पर जो अटैक करना होता है वो भी बहुत आसानी से किया जा सकता है, ठीक है। बहुत आसानी से ये वाले इलेक्ट्रॉन जो हैं किसी ऐसे एटम की साइड अटैक कर सकते हैं जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट चीजों को ऑर्गेनिक में बोला जाता है इलेक्ट्रोफाइल्स। इलेक्ट्रोफाइल्स, इलेक्ट्रोफाइल बच्चों अपने पास क्या होते हैं? Electrophile that is electron loving, ठीक है, इलेक्ट्रॉन लविंग, यस। तो इलेक्ट्रॉन लविंग जो स्पीशीज होती हैं जैसे H प्लस, ये इलेक्ट्रोफाइल है, ये बच्चों बहुत आसानी से कहाँ खींची चली जाती हैं, ये बहुत आसानी से अपने पास एल्कीन्स की साइड खींची चली जाती है, बिकॉज ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन बहुत आसानी से यहाँ पर जा सकते हैं। H प्लस है, कोई E प्लस है, उसकी साइड यहाँ पर जा सकते हैं। तो अब आप देख सकते हो बच्चों कि ये जो पाई बॉन्ड का प्रेजेंस है ये एल्कीन्स की रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। आपको अगर याद हो मैंने बोला था एल्कीन्स के अंदर रिएक्टिविटी बहुत कम होती है बिकॉज पोलैरिटी नहीं होती है और सारे के सारे सिंगल बॉन्ड होते हैं, उनकी रिएक्टिविटी जो है मुश्किल होती है। पर अब पाई बॉन्ड जो है उसके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो तो बहुत आसानी से आपके निकल के जा सकते हैं। निकल के जाना मतलब किसी और मॉलिक्यूल की साइड शिफ्ट हो सकते हैं, किसी और इलेक्ट्रोफाइल की साइड शिफ्ट हो सकते हैं। ये एल्कीन्स को क्या बनाते हैं? It makes them much more reactive, बहुत ज्यादा रिएक्टिव है। तो इसलिए एल्केन की रिएक्शन आपके पास बहुत कम होती है याद करने के लिए।
एल्केन की रिएक्शन आपके पास बहुत कम है याद रखने के लिए, और एल्कीन्स की रिएक्शन जो है वो बढ़ जाती हैं। एल्काइंस की भी आपके पास एल्कीन्स जितनी जो है रिएक्शन देखने को मिलती है। तो हमें रीज़न भी समझ में आना चाहिए कि एल्कीन्स की रिएक्शन कम क्यों होती है ज़्यादातर, आपको ज़्यादा हैलोजनेशन मिल जाएगा, ठीक है, हैलोजनेशन, हैलोजनेशन करा दिया हमने एल्केन का, जनरली ये रिएक्शन मिल जाती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा रिएक्शन अपने को क्वेश्चंस में देखने को नहीं मिलती। एल्कीन्स की बहुत सारी हो सकती हैं, एल्काइंस की बहुत सारी हो सकती है। तो बच्चों पाई बॉन्ड जो है वो बहुत आसानी से इलेक्ट्रोफाइल की तरह, तरफ मूव हो सकता है। अगर हम इनके स्ट्रक्चर की बात करें तो ये हम केमिकल बॉन्डिंग के अंदर भी पढ़ते हैं कि अपने पास ये जो कार्बन होता है, ये कार्बन बच्चों अपने पास sp2 हाइब्रिडाइज जो है वो ऑर्बिटल के थ्रू बॉन्डिंग बनाता है। तो आप देख सकते हो ये बच्चों एक sp2 हाइब्रिड आपके पास मॉलिक्यूल वो है, sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल है, और ये भी sp2 है, ठीक है, ये भी अपने पास sp2 है, ये भी sp2 है, राइट। और इससे सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। और पाई बॉन्ड किससे बनता है आपके पास? पाई बॉन्ड बनता है पाई बॉन्ड के ओवर, पी ऑर्बिटल के ओवरलैप से, ठीक है, ये पी ऑर्बिटल के ओवरलैप से आपके पास क्रिएट होता है, राइट। सो अपने पास क्या रहता है बच्चों कि अगर आ, ये जो स्ट्रक्चर देखा जाए तो इस स्ट्रक्चर के अंदर जो हमारे पास ये डबल बॉन्ड लेंथ होती है, ठीक है, ये अप्रॉक्सीमेटली 134 पिकोमीटर होती है, C H bond length 110 रहती है, फिर ऑब्वियसली हाइड्रोजन छोटा सा एटम है ना, तो कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड 134। अच्छा अगर मैं बोलूं कि तुम्हें कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन जो है वो कितना मिलेगा, तो 134 से तो ज़्यादा ही मिलेगा। अगर तुम्हें वैल्यू मिल रही है एनसीईआरटी के अंदर तो जल्दी से मुझे कमेंट्स में लिख के बताओ, ठीक है, कि कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन की बॉन्ड लेंथ क्या होती है। और है मतलब सब कुछ अवेलेबल है तुम्हें पता है एनसीईआरटी में, ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसमें नहीं अवेलेबल है। फिर एंगल्स की अगर बात करें बच्चों तो ये हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली 120 डिग्री होना चाहिए, बट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है इन पाई बॉन्ड्स की वजह से, ये 121.7 हो जाता है और ये 116.6 हो जाता है, ठीक है जी, यस। चलिए फिर बच्चों हमारे पास नोमेनक्लेचर की बात करें तो ईन जो है सफिक्स की तरह यूज होता है। ऑलरेडी हम नोमेनक्लेचर जो है उसको पूरा पूरा डिस्कस कर चुके हैं। जैसे कि अगर तीन कार्बन की एल्कीन तो प्रॉप हमारे पास वर्ड रूट है, ईन हमारे पास प्राइमरी सफिक्स है, ठीक है। यहाँ पर अपने पास ये तीन कार्बन की चेन है, इसमें तीन कार्बन की चेन में प्रॉप हमारे पास क्या है, प्रॉप हमारे पास वर्ड रूट है, वन पे ईन है और टू पे अपने पास सब्स्टिट्यूएंट मिथाइल लगा हुआ है, ठीक है जी, ये बात समझ में आ रही है। चलिए isomerism की बात करें तो isomerism के अंदर बच्चों हमारे पास हमें दो टाइप के देखने को मिलेंगे, स्ट्रक्चरल isomerism देखने को मिलेगा और ज्योमेट्रिकल isomerism मिलेगा। ज्योमेट्रिकल isomerism जो है वो स्टीरियो का ही एक पार्ट होता है, है ना, स्टीरियो का एक पार्ट होता है ज्योमेट्रिकल। स्ट्रक्चरल के अंदर बच्चों हमारे पास क्या हो जाते हैं, अपने पास जो है सिस ट्रांस, सॉरी स्ट्रक्चरल के अंदर हमारे पास जो है पोजीशन जो है वो हो सकता है, चेन जो है वो हो सकता है। और ज्योमेट्रिकल की अगर बात करें तो ऐसे सिस और ट्रांसफॉर्म अपने को देखने को मिल सकते हैं।
ठीक है, सिस ट्रांस का हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं किस तरीके से होता है। जैसे अपने पास C S three, C S three ये ग्रुप्स पास पास में है, तो ये ग्रुप जब हमारे पास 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 में है तो अब एक बात ध्यान रखना कि आपके पास बच्चों यहाँ पर क्या होता है, डायपोल्स क्रिएट होते हैं, डायपोल्स क्रिएट होते हैं। देखो जो कार्बन का sp2 हाइब्रिड एटम है, क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी, एक sp2 हाइब्रिड की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी और एक sp3 हाइब्रिड की कम होगी, तो इनके बीच में जो बॉन्ड है वो पोलर होगा, डेल्टा प्लस यहाँ पर, डेल्टा माइनस यहाँ पर, और इस बॉन्ड की जो पोलैरिटी है उसकी वजह से आपको नेट यहाँ पर कुछ जो है पूरा मॉलिक्यूल इस तरीके से दिखेगा कि यार ये डायपोल प्लस ये डायपोल कंबाइन होके इस डायरेक्शन में आपको डायपोल मिल रहा होगा 0.33 डी बाय का। ठीक है, बट अगर मेरे पास इस तरीके से ट्रांस एल्कीन है तो इसके अंदर भी ये भी पोलर बॉन्ड है, ये भी पोलर बॉन्ड है, बट क्योंकि हमारे पास डायपोल्स का वेक्टर सम लिया जाता है तो ये दो वेक्टर एक दूसरे को कैंसिल आउट करके आपको जीरो डायपोल यहां पर देते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा आपके पास जो एल्कीन्स होती हैं, आपके पास इस तरीके से सिस ट्रांस जो उनके फॉर्म होते हैं, उनमें पोलैरिटी का डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। कब मिलेगा? जब इस तरीके सेम ग्रुप आपके पास ऐसे लगे हुए हैं और यहाँ पर इस तरह के सेम ग्रुप आपके पास ये क्रिएट कर रहे हैं डायपोल, तो ये नेट आपके पास ऐड हो रहा है। यहाँ पर आपके पास क्या हो रहा है बच्चों, ये डायपोल और ये डायपोल कैंसिल हो गया और ये सब्ट्रैक्ट होकर आपको जीरो डायपोल यहाँ पर दे रहा है। So this is the polarity of alkenes. ठीक है, ये बच्चों आपके पास एल्कीन्स की पोलैरिटी हो गई। चलिए इस क्वेश्चन को बच्चों यहां पर बताइए, what is the minimum number of carbon atoms required to be present in an alkene showing geometrical isomerism. ठीक है, मिनिमम नंबर ऑफ कार्बन्स आपको यहां पर कितने रिक्वायर्ड हैं फॉर ज्योमेट्रिकल isomerism. यस, तो बच्चों हमारे पास मिनिमम चार कार्बन तो रिक्वायर्ड हैं ही, ठीक है, फॉर दिस, है ना, मिनिमम चार तो रिक्वायर्ड हैं ही। जैसे अगर मैं बोलूं C double bond C C, तो ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास ऐसा ग्रुप है कि ये ग्रुप और ये ग्रुप, दो अलग ग्रुप हमें इस कार्बन पे चाहिए, दो अलग ग्रुप हमें इस कार्बन पे चाहिए, तो ही ज्योमेट्रिकल isomerism अपने पास क्रिएट हो सकता है, है ना जी। यस, तो करेक्ट आंसर अपने पास क्या है यहाँ पर, four is the correct answer.
Next, which of these carbon has the, uh, which of these compound has least carbon carbon bond length? अब मुझे बताइए, जो हमने पढ़ा बच्चों कार्बन बॉन्ड लेंथ के बारे में, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ईथेन, इथेनॉल और इथीन तीन टाइप के आपके पास मॉलिक्यूल हैं। इनमें से minimum carbon carbon bond length आपको कहाँ देखने को मिलेगी? कार्बन कार्बन जो है, ठीक है, उनके बीच का डिस्टेंस मिनिमम आपको कहाँ देखने को मिलेगा? सो, इसके अंदर अगर देखा जाए, एक तो है बच्चों हमारे पास ईथेन, ठीक है, ईथेन जो है उसके अंदर अपने पास ऐसे सिंगल सिंगल जो है यहाँ पर बॉन्ड है। अगर हमारे पास है इथेनॉल, उसके अंदर भी हमारे पास एक सिंगल बॉन्ड है, जबकि इथीन के अंदर हमारे पास यहाँ पर क्या होगा, एक डबल बॉन्ड होगा। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर मेरे पास L1 है, L2 है, L3 है, तो यहाँ पर मेरे पास L1 is approximately equal to L2 but it is greater than L3। L3 मेरे पास यहाँ पर मिनिमम जो है वो होगा, ठीक है। तो कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ जो है वो किस पे डिपेंड कर रही है, बस इस फंडे पे कि सिंगल बॉन्ड है कि डबल बॉन्ड है। Ethane single bond, ethanol single bond, ethene जो है वो डबल बॉन्ड है। तो डबल बॉन्ड जो है उसके अंदर बॉन्ड लेंथ अपनी छोटी होती है, ठीक है। यस, आपको बॉन्ड लेंथ यहाँ पर वैसे वैल्यू जो है, है ना, वो ऐसे तरीके से डायरेक्टली आपको जो है यहाँ पर नहीं यूज करना, आपको इस तरीके से सोच के चलना है कि सिंगल डबल इसके रेस्पेक्ट में। तो एल्कीन्स की बेसिक हमने यहाँ पर सारा आइडिया ले लिया, एल्कीन्स क्या होते हैं, क्या स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, किस तरीके से आपके पास isomerism होता है, नोमेनक्लेचर क्या होता है। अब हम क्या करेंगे, उनका प्रॉपर्टीज देखेंगे, उनकी रिएक्शंस देखेंगे, है ना, वही अपना स्टैंडर्ड तरीका। एल्केन्स में भी हमने यही करा, ऐसे, अ, एल्केन्स का बेसिक आइडिया लिया, फिर उनका प्रिपरेशन रिएक्शन देखा और फिर उनकी केमिकल रिएक्शन दे दी कि वो कौन सी रिएक्शन शो करते हैं। एल्कीन्स के अंदर यही देखेंगे बेसिक आइडिया क्या होता है, आइसोमर्स, अ, वगैरह क्या होते हैं। सेकेंडली किस तरह का वहां पर अपने पास जो है प्रिपरेशन होगा और फिर वो कौन सी रिएक्शन शो करते हैं। एल्काइंस में भी सिमिलर पैटर्न फॉलो होता है। तो काफ़ी स्टूडेंट जो होते हैं जब ऑर्गेनिक की बुक खोलते हैं तो उनको समझ नहीं आता कि इतनी सारी रिएक्शन जो है वो कैसे याद करें। तो उनको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है कि आपको बच्चों ऑर्गेनिक को कैटेगराइज करके रखना है दिमाग में, क्या दिस कैटेगरी ऑफ रिएक्शन ये प्रिपरेशन में थी, ठीक है, ये केमिकल रिएक्शन में थी, ये फिजिकल प्रॉपर्टी है। तो ये कैटेगरीज भी आपको अपने दिमाग के अंदर बिल्ड करनी है, है ना। ऐसा नहीं कि हर एक रिएक्शन जो है वो सेम है, रिएक्शन की भी कैटेगरी है, प्रिपरेशन रिएक्शन है, केमिकल रिएक्शन है। तो सबसे पहले हम अगर हम यहाँ पर बात करते हैं बच्चों एल्कीन्स के प्रिपरेशन की, तो वो reduction, partial reduction of alkyne से प्रिपेयर की जाती है। पार्शियल रिडक्शन ऑफ एल्काइन से कैसे होता है, ध्यान दीजिए, लिंडलार कैटलिस्ट की प्रेजेंस में एक एल्काइन है उसको हाइड्रोजन से रिड्यूस कर रहे हैं प्रेजेंस ऑफ पीडीसी, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर एक सिस एल्कीन जो है वो बच्चों यहाँ पर क्रिएट हो रही है, ठीक है।
तो alkynes on partial reduction with calculated amount of trihydrogen in presence of palladized charcoal partially deactivated with poisons like sulfur compound और क्विनोलिन गिव्स एल्कीन्स। ठीक है, तो हमारे पास ये जो लिंडलार कैटलिस्ट है इसमें इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों कि हाइड्रोजन तो हम यहाँ पर यूज कर ही रहे हैं, पीडीसी यहाँ पर यूज कर रहे हैं, यहाँ पर हम क्या ऐड कर रहे हैं, हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं रिएक्शन पॉइजन। ठीक है, अभी रिएक्शन पॉइजन ऐसे मत सोचना कि हम जो है चूहे मारने की दवाई यहाँ पर डाल रहे हैं। रिएक्शन पॉइजन जो होता है वो रिएक्शन के लिए एक ऐसी चीज होती है, ऐसा कंपाउंड होता है जो रिएक्शन के अंदर आपकी रिएक्टिविटी को कम कर देता है। तो इसके एग्जाम्पल अपने पास क्या हो जाते हैं, उसके एग्जाम्पल जैसे अपने पास यहाँ पर हो जाते हैं सल्फर, ठीक है, या फिर क्विनोलिन, इस तरह के जो हैं आपके पास मॉलिक्यूल रिएक्टिविटी को कम कर देते हैं। अब ध्यान से देखना, ये मैं रिएक्शन पॉइजन जो है वो किस तरीके से मैं बोल रहा हूं कि काम कर रहा है। अगर बच्चों मेरे पास एक एल्काइन है और हाइड्रोजन है और मैं रिएक्शन पॉइजन ना रखूं, रिएक्शन पॉइजन अगर मैं ना रखूं, रिएक्टिविटी कम करने वाली चीज ना रखूं, तो क्या होगा, हाइड्रोजन इन दोनों पाई बॉन्ड्स पे ऐड होके आपको एल्केन दे देगा, राइट। बट अगर आप रिएक्शन पॉइजन यूज कर रहे हो तब क्या हो रहा है, यहां पर सिर्फ आपको ये एल्कीन मिल रही है, एल्कीन के बाद फर्दर हाइड्रोजन नहीं ऐड हो रहा, एल्कीन के ऊपर फर्दर हाइड्रोजन यहां पर ऐड नहीं हो रहा और ये एल्कीन पे ही आपके पास यहां पर रिएक्शन जो है वो रुक जाती है। अगर ये रिएक्शन पॉइजन ना हो तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि आपकी रिएक्शन में फाइनल प्रोडक्ट एल्केन होगा, ठीक है, एल्केन आपका फाइनल प्रोडक्ट यहां पर होगा। तो पार्शियली डीएक्टिवेटेड पैलेडाइज चारकोल को ही हम बच्चों लिंडलार कैटलिस्ट यहां पर बोलते हैं और एल्कीन्स ऑब्टेन यूजिंग कैटलिस्ट जो होती है वो सिस ज्योमेट्री की अपने को यहां पर देखने को मिलती है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास बर्च रिडक्शन। बर्च रिडक्शन हमारे पास क्या होता है, एल्काइंस का reduction in presence of liquid ammonia, जिससे ट्रांस एल्कीन मिलती है, है ना। यहां पर ध्यान से देख लो, एल्काइन है, ठीक है, H2 डाला, सोडियम लिक्विड NH3 की प्रेजेंस में क्या मिल रहा है, ट्रांस एल्कीन अपने को देखने को मिल रही है, ट्रांस एल्कीन। हाइड्रोजन अपने पास ऐसे दो ऑपोजिट साइड पे यहां पर ऐड हो रहे हैं, this is trans alkene. So this is your Birch reduction. पहला हो गया लिंडलार कैटलिस्ट, उससे सिस एल्कीन मिल रही है। दूसरा हो गया हमारे पास Birch reduction, sodium liquid ammonia, जिससे कि हमें ट्रांस एल्कीन देखने को मिल रही है। नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास यहां पर एल्कीन प्रिपरेशन के लिए किसका यूज, एल्काइल हैलाइड्स का यूज। अगर मैं किसी एल्काइल हैलाइड को लेके चलता हूं, एल्कोहलिक KOH की प्रेजेंस में हीट करता हूं, तो मुझे एल्कीन जो है वो मिल जाता है।
और ध्यान रखिएगा बच्चों यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपके पास जो है जिस कार्बन पे हैलोजन लगा हुआ है उस पे नेक्स्ट वाले कार्बन पे हाइड्रोजन जो है वो लगा होना चाहिए, तो वो साथ में अपने पास यहाँ पर निकलते हैं। और ये बच्चों अपने पास अल्फा पोजीशन जिस पे Cl लगा हुआ उसको अल्फा पोजीशन मैं बोल रहा हूं, तो उसके नेक्स्ट वाला कार्बन को मैं बीटा पोजीशन बोलूंगा। So this is called beta elimination, this is called your beta elimination. जब हमारे दो ग्रुप्स आसपास से जो है निकल रहे हैं, पास पास वाले कार्बन से दो ग्रुप्स निकल रहे हैं, तब उसको बीटा एलिमिनेशन जो है वो बोला जाता है, ठीक है। और यहां पर एक और चीज बच्चों ध्यान रखिएगा कि इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर जब हमारे पास ये रिएक्शन होती है, अगर इसके मैकेनिज्म की बात करी जाए तो इसका मैकेनिज्म अगर हम न्यूमैन प्रोजेक्शन के अंदर देखें तो वो किस तरीके से देखेगा। सो ध्यान से देखो, सपोज मेरे पास ये पीछे वाला कार्बन है, ये आगे वाला कार्बन है, आगे वाले कार्बन पे सपोज मेरे पास Cl लगा हुआ है, पीछे वाले कार्बन पे मेरे पास ये हाइड्रोजन लगा हुआ है, ये मेरे पास निकलने हैं, ठीक है। जब ये निकलते हैं तो हमारे पास यहां पर क्या होता है, यहां पर हमारे पास बेस जो है वो इस हाइड्रोजन पे अटैक करता है, इसके जो अपने इलेक्ट्रॉन पेयर हैं बच्चों वो आपके इन दोनों कार्बन्स के बीच में चले जाते हैं और ये Cl अपने इलेक्ट्रॉन पेयर इस तरीके से लेके बाहर निकल जाता है। द इंपॉर्टेंट पॉइंट इज, इस रिएक्शन के अंदर जो आपके पास इस तरह का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, इस रिएक्शन की स्टीरियोकेमिस्ट्री, कि किस कॉन्फॉर्मेशन में आपकी ये रिएक्शन हो रही है। स्टीरियो, स्टीरियो आइसोमर्स क्या थे आपके, कॉन्फॉर्मेशन से रिलेटेड थे। सो यहां पर आपकी स्टीरियो केमिस्ट्री जो है इस रिएक्शन की वो क्या है, वो आपके पास यहां पर स्टीरियो इस तरीके का है एंटी, ठीक है, ध्यान से सुनो क्या है, एंटी और साथ में पेरीप्लानर। क्या मतलब है एंटी पेरीप्लानर का, कि हाइड्रोजन और Cl ये जो दो अलग-अलग कार्बन एटम पे हैं, दो अलग-अलग कार्बन पे एटम पे 180 डिग्री पे होंगे, एंटी कॉन्फॉर्मेशन। और पेरीप्लानर इसका मतलब सेम प्लेन के अंदर होंगे विद दीज कार्बन एटम्स। तो हाइड्रोजन, ये पीछे वाला कार्बन, ये आगे वाला कार्बन और ये Cl सब एक प्लेन में आ जाएंगे। तो ये रिएक्शन अपने पास यहां पर होती है। कैसे होती है? एल्कोहलिक KOH की प्रेजेंस में ये रिएक्शन बच्चों अपने को देखने को मिलती है। ध्यान रखिएगा इस रिएक्शन में जो एलिमिनेशन रिएक्शन है इसमें रेट ऑफ रिएक्शन की बात करी जाए तो आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन ये ऑर्डर फॉलो होता है। और एल्काइल ग्रुप्स की बात करी जाए तो टर्शियरी कार्बन पे जो आपके पास Cl लगा होता है वो सबसे आसानी से सबसे ज्यादा फास्ट रेट देता है, फिर सेकेंडरी और फिर प्राइमरी।
नेक्स्ट चीज बच्चों, यहाँ पर सेटजेफ रूल जो है वो फॉलो होता है। सेटजेफ रूल क्या होता है यहाँ पर कि देखिए ये मेरे पास बी आर है, अब ये बी आर जो है इस पे, इसके पास दो ऑप्शन है यहाँ पर कि ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है, या तो यहाँ से हाइड्रोजन निकल जाए या तो यहाँ हाइड्रोजन निकल जाए। बट आपको क्या देखने को मिलेगा कि जो मेजर प्रोडक्ट है, ठीक है, मैक्सिमम जो आपके पास प्रोडक्ट बनेगा उसमें ऐसे बीच की साइड का एल्कीन बनेगा, जहां पर आपके पास ये ए वाला जो हाइड्रोजन है वो निकला है। बी वाला हाइड्रोजन जो है वो भी निकल के प्रोडक्ट बन सकता है, बट वो आपके पास क्या बनेगा, माइनर प्रोडक्ट बनेगा, कम अमाउंट में प्रोडक्ट बनेगा। दो प्रोडक्ट आपको यहां पर मिलेंगे, एक होगा ज्यादा अमाउंट में, एक होगा कम अमाउंट में। मेजर प्रोडक्ट जैसे आप बोलोगे कि यार 80% मेजर प्रोडक्ट है, 20% माइनर प्रोडक्ट है, ठीक है, दोनों आपको यहां पर मिलेंगे, मेजर और माइनर के फॉर्म में मिलेंगे। अब आपको क्या देखने को मिल रहा है कि मेजर जो प्रोडक्ट है वो क्या है बच्चों, इस तरीके का डबल बॉन्ड वाला जो है अपने पास स्ट्रक्चर है, जिसके अंदर जो डबल बॉन्ड है, ठीक है, उस पे मोर सब्स्टिट्यूशन है। ध्यान दो क्या है, मोर सब्स्टिट्यूशन। मोर सब्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है कि ये जो कार्बन है इस पे भी सी एच थ्री लगा हुआ है, ये जो कार्बन है इस पे भी सी एच थ्री लगा हुआ है। इस वाले केस में क्या है, ये जो कार्बन है इस पे सिर्फ दो हाइड्रोजन है, सिर्फ इस वाले केस में ये कार्बन पे एक इथाइल ग्रुप लगा हुआ है। तो यहां पर हम बोलेंगे ये जो एल्कीन है ये मोर सब्स्टिट्यूटेड है, मोर सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट आपको मिल रहा है, जिसपे जो ग्रुप्स हैं वो आपके पास C S three, C S three ये लगे हुए हैं, ठीक है जी। तो मोर सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनना, इसको हम बोलते हैं बच्चों अपने पास सेटजेफ प्रोडक्ट, या फिर इसका एक और जो है स्पेलिंग है, ध्यान रखना स्पेलिंग ही अलग है, मतलब अलग नहीं है, सेटजेफ या जेटसेफ है ना, बोल, बोल, बोलने में जो अपने पास जो है वो ऊपर नीचे हो जाता है। सो मोर सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट मिलना, ये अपने पास क्या है बच्चों, सेटजेफ प्रोडक्ट अपने को देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट बच्चों हमारे पास क्या है, अगर हमारे पास विसिनल डाइहेलाइड्स हो, इसका मतलब पास पास में दो हैलोजन एटम लगे, अगर उनको जिंक और अल्कोहल की प्रेजेंस में हीट किया जाए तो भी अपने को एल्कीन यहां पर मिल जाती है। So this is called dehalogenation reaction, ठीक है, डायरेक्टली रिएक्शन को अपने को याद रखना है। नेक्स्ट बच्चों अपने पास क्या है, अगर अपने पास कोई अल्कोहल है उसको कॉन्क एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में हीट किया जाए तो अपने को इस तरीके से डबल बॉन्ड यहां पर मिल जाता है। तो हमारे पास डबल बॉन्डेड एल्कीन कैसे कैसे बन रही है कि हमारे पास एक हैलोजन लगा हुआ है C L B R iodine और अल्कोहलिक के ओ एच डाल दिया, या फिर दो पास पास में हैलोजन एटम है उसको जिंक के साथ आपने जो है हीट कर दिया, या आपके पास ए ओ एच लगा हुआ है, अल्कोहल है कहीं और इसके पास वाला एच है, उसको कॉन्क एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में रख दिया, तो यहां पर आपके पास इस तरीके से डबल बॉन्ड जो है वो क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है।
अब नेक्स्ट चीज बच्चों यहाँ पर ध्यान रखना है, जो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल मैंने बोला है कॉन्क एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में, इसमें थ्री डिग्री अल्कोहल का डिहाइड्रेशन सबसे आसानी से हो सकता है, फिर टू डिग्री अल्कोहल, फिर आपके पास वन डिग्री अल्कोहल। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन हम अगर समझेंगे तो हमें ये समझ में आएगा ऐसा क्यों। ध्यान से देखिए बच्चों, ये क्या होता है, ओ एच एच प्लस की प्रेजेंस में कॉन्क H two S O four की प्रेजेंस में ऐसे एच टू ओ प्लस बनाता है और ये निकल के बाहर चला जाता है। अब देखिए यहाँ पर कार्बोकेटाइन आपका क्रिएट हो रहा है। ध्यान दो, कार्बोकेटाइन क्रिएट होने में हमने डिस्कस कर रखा है बच्चों कि एक कार्बोकेटाइन आपका जितना ज्यादा स्टेबल होगा उतना आसानी से आपके पास यहाँ पर क्रिएट होगा। तो यहाँ पर कार्बोकेटाइन जो है वो आपका क्रिएट हो रहा है और फिर आपके पास क्या निकल रहा है, H प्लस यहाँ से निकल रहा है और फिर आपके पास डबल बॉन्ड आ रहा है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो है यहाँ पर ध्यान से सुनो कि कार्बोकेटाइन जो होते हैं बच्चों अपने पास वो क्या हो सकते हैं, रीअरेंज हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, रीअरेंज हो सकते हैं। रीअरेंजमेंट का क्या मतलब है, जैसे कि अगर सपोज मैं बोलूं कि यार मेरे पास ये कार्बोकेटाइन है जो कि बेंजीन के पास लगा हुआ है, ठीक है, और अगर मैं बोलूं कि मेरे पास एक कार्बोकेटाइन है जिसके पास जो है मेरे पास सी एस थ्री ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, तो आपको पता है बच्चों ये वाला जो आपके पास कार्बोकेटाइन है इट इज मोर स्टेबल, है ना जी, ये आपके पास बच्चों क्या है, ज्यादा स्टेबल है। यस, सो सपोज मेरे पास इस तरह का क्वेश्चन है जिसमें अल्कोहल जो है वो आपके पास यहां पर है, ठीक है, आप यहां पर क्या करा रहे हो, डिहाइड्रेशन जो है वो कराना चाहते हो। आपने यहां पर कॉन्क H two S O four रखा, ठीक है, और उसको यहां पर हीट करा, तो आप देखो क्या होगा, आपके पास यहां पर पीएच जो है वो सी, सी और सी, ये यहाँ पर कार्बोकेटाइन क्रिएट करेगा, जैसे यहाँ पर हमारे पास क्रिएट हुआ है। अब आप ध्यान से सुना बच्चों, कार्बोकेटाइन जो होते हैं वो रीअरेंजमेंट शो कर सकते हैं। जैसे कि ये जो कार्बोकेटाइन है उसको क्या मिल रहा है, ये सी एस थ्री से हाइपर कॉन्जुगेशन मिल रहा है, यहाँ पर भी सी एस टू से हाइपर कॉन्जुगेशन मिल रहा है। बट अगर यहाँ पर क्या हो, अगर हमारे पास ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो, आ, जो है अपने पास हाइड्रोजन के साथ इस कार्बन की साइड शिफ्ट हो जाए, तो हमारे पास एक नया कार्बोकेटाइन यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। और वो नया कार्बोकेटाइन आपको कैसा दिखेगा, वो आपको इस तरह का कार्बोकेटाइन यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बच्चों हमारे पास जो मैंने यहाँ पर केस डिस्कस करा वही केस आपको यहाँ पर मिल रहा है। अगर ये कार्बोकेटाइन जो है वो अपने पास इस कार्बोकेटाइन में कन्वर्ट हो सकता है जो कि ज़्यादा स्टेबल है, तो वो अपने पास बच्चों कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है।
बात समझ में आ गई? कार्बोकेटाइंस के अंदर बच्चों जब हम इस तरीके से यहाँ पर ये रिएक्शंस कराते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि कार्बोकेटाइंस जो हैं उनमें रीअरेंजमेंट के चांसेस देखने को मिलते हैं। ठीक है, रीअरेंजमेंट के चांसेस आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है जी, ये बात क्या क्लियर हो रही है अपने को? चलिए फिर बच्चों अपने पास एल्कीन्स के जनरल पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट। जितने आपके पास कार्बन के चेन्स होते हैं उतना ज़्यादा आपको क्या देखने को मिलता है, कार्बन जितने ज़्यादा होते हैं उतना ज़्यादा आपको यहाँ पर हायर बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट जो है वो देखने को मिलता है। और मेल्टिंग पॉइंट जो है उसके अंदर हमें जो एल्कीन्स की, अ, जो सिमेट्री है वो भी देखने को मिलती है। जैसे अगर ट्रांस फॉर्म जो होता है वो ज़्यादा सिमेट्रिक होता है as compare to cis form, तो आपके पास वहाँ पर ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट जो है वो देखने को मिलता है। फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो बच्चों सॉल्युबिलिटी, तो एल्कीन्स वाटर में इनसॉल्युबल होती हैं, वाटर में एल्कीन्स इनसॉल्युबल होती हैं, पोलर सॉल्वेंट्स के अंदर अपने पास यहाँ पर सॉल्युबल होती हैं। ठीक है, चलिए रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट जो है बच्चों अपने को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो ये हमारे पास बच्चों रिएक्शन है, कॉन्क H two S O four हमारे पास है। हमारे पास यहाँ पर तीन ऑप्शन है, जैसे ए बोल सकते हैं, बी बोल सकते हैं, सी ऑप्शन बोल सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर कौन सा जो है प्रोडक्ट मिलना चाहिए। ठीक है, अगर मैं बोलूं कि यार ये मेरे पास ए है, ठीक है, ये मेरे पास बी है और ये मेरे पास सी है, तो कौन सा प्रोडक्ट बच्चों यहाँ पर अपने को मिलना चाहिए। चलिए तो बच्चों यहाँ पर वापस हम देखते हैं कि इस रिएक्शन के अंदर क्या होगा। सो, अगर हम बच्चों यहाँ पर देखें तो हमारे पास ये OH है और कॉन्क H two S O four की प्रेजेंस में क्या होता है, ये OH H plus को एक्सेप्ट करता है और कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट करता है, जिसमें आपके पास बेंजीन यहीं पर है, कार्बन है, फिर कार्बन है, OH यहाँ पर हट जाएगा और यहाँ पर प्लस चार्ज जो है वो हट जाएगा, आ जाएगा, बिकॉज इलेक्ट्रॉन्स लेके आपका ऑक्सीजन जो है वो निकल जाता है। ठीक है, फिर आपके पास यहाँ पर C है, फिर आपके पास C और फिर C। अब ध्यान से देखिए क्या होता है बच्चों, हमारे पास बेंजीन के पास वाला जो कार्बोकेटाइन है वो हमने डिस्कस किया था ज्यादा स्टेबल होता है बिकॉज वहां पर रेजोनेंस देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? रेजोनेंस देखने को मिलता है। सो रेजोनेंस जो है हमारे पास, ठीक है, उसकी वजह से अगर बच्चों हम कंपेयर करें कि इस कार्बन पे कार्बोकेटाइन है या इस कार्बन पे कार्बोकेटाइन है, तो ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा आपके पास? ये वाला कार्बोकेटाइन जो है वो ज्यादा स्टेबल होने वाला है।
ठीक है, राइट। तो इसलिए हमें क्या देखने को मिलता है बच्चों, कार्बोकेटाइंस के अंदर जो है वो हमें रीअरेंजमेंट्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि इस केस में हमारे पास क्या होगा, इस केस में हमारे पास ये जो कार्बोकेटाइन है, ठीक है, वो इस तरीके से इस हाइड्रोजन के मूवमेंट की वजह से शिफ्ट हो जाएगा and we will get what, we will get benzene C C plus C C and C. अब इसके बाद जो होगा बच्चों हमारे पास क्या होगा, इसके बाद हमारे पास फाइनल स्टेप इस रिएक्शन का होगा जिसमें हाइड्रोजन हटता है। तो हाइड्रोजन अब अपने पास यहां से हटेगा and we will get what, we will get benzene and C double bond C and C C and C. ठीक है, ये बात समझ में आई। पर अभी कहानी खत्म नहीं हुई, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब एल्कीन बनती है तो उसके दो फॉर्म बन सकते हैं, सिस फॉर्म और trans form, isn't it? Cis form भी होता है, ट्रांस फॉर्म भी होता है। सो द क्वेश्चन इज कि इस केस में आपके पास क्या बनेगा, सिस फॉर्म बनेगा या ट्रांस फॉर्म बनेगा? ठीक है, सिस फॉर्म बनेगा या ट्रांस फॉर्म जो है वो आपके पास क्रिएट होगा। अरे यहाँ पर हाँ हाँ बिल्कुल था यार, ठीक है, तुम मैं वहां से भी जानते हो, राइट। सो अभी हमारे पास ये जो सिस और ट्रांस फॉर्म है, इसके अंदर अगर देखा जाए बच्चों तो हमारे पास कौन सा वाला स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होता है। तो क्या होता है कि अगर हमारे पास ऐसे बड़े-बड़े ग्रुप्स होते हैं, है ना, बड़े-बड़े ग्रुप्स जो भी होते हैं, जैसे अगर हमारे पास इस डबल बॉन्ड पे कुछ लगा हुआ है, ठीक है, इस डबल बॉन्ड पे हमारे पास कुछ लगा हुआ है, तो ये जो डबल बॉन्ड के ग्रुप्स हैं, क्योंकि एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। क्या करते हैं हमारे पास, रिपेल करते हैं, क्योंकि बड़ा है ना, तो हमने पढ़ा था स्टेरिक हिंड्रेंस, हमने कल भी पढ़ा था, ठीक है। स्टेरिक हिंड्रेंस क्या होता है, भीड़ भाड़ इफेक्ट होता है। भीड़ भाड़ क्या होता है हमारे पास कि यार बहुत सारे आइटम्स एक ही जगह पे इकट्ठा हो जाएं तो उनको जो है एक दूसरे से दिक्कत होती है, वो एक दूसरे से दूर जाना चाहते हैं। तो इसलिए हमारे हमेशा क्या देखने को मिलता है बच्चों कि इस तरह से जो ट्रांस एल्कीन्स होती हैं वो हमारे पास ज्यादा प्रेफर्ड प्रोडक्ट होती हैं इन रिएक्शंस में, एलिमिनेशन रिएक्शन में ट्रांस प्रोडक्ट अपने पास बनना। सो, जहां पर आपके पास कार्बोकैटायंस इन्वॉल्व हैं उन रिएक्शंस के अंदर बच्चों आपके पास trans alkene generally major product की तरह आपको मिलेंगी, ठीक है जी, यस। सो ट्रांस एल्कीन्स अगर हमें बनानी है, हमने क्या देखा कि यार अपने पास एल्कोहल्स के एलिमिनेशन से जो है वो होता है, ठीक है। उसी के साथ हमारे पास और कहां पर हमने देखा था, उसी के साथ बच्चों हमने देखा था कि रिडक्शंस रिएक्शंस के अंदर बर्च रिडक्शन जो है उसके थ्रू भी अपने को देखने को मिल रहा था। लिंडलार कैटलिस्ट जिसमें पीडीसी और क्विनोलिन यूज करते हैं, वहां तो कुछ और होता है, है ना। थैंक यू बेटा।
तो देखो ट्रांस एल्कीन जो होता है अपने पास वो बर्च रिडक्शन, जिसका रिएजेंट क्या होता है सोडियम और लिक्विड अमोनिया, इसके थ्रू बच्चों हमारे पास यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। दूसरा हमने क्या देखा, अगर हमारे पास अल्कोहल्स का हमारे पास एलिमिनेशन हो रहा है तो हमारे पास वो प्रोड्यूस होता है। ठीक है, चलिए मेजर प्रोडक्ट इस रिएक्शन के केस में बच्चों क्या होगा हमारे पास, तो हम क्या बोलेंगे कि यार यहाँ पर आपका सेटजेफ वाला जो फंडा है वो लगेगा। मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन जो है वो आपके पास यहाँ पर बनेगी in case of dehydrohalogenation of, uh, your alkyl halides. Major product in the acid catalysed dehydration of two pentanol. तो ये बच्चों आपके पास वापस से वही चीज है जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, अल्कोहल्स का elimination in presence of conc H two S O four. ये आपके पास एक होमवर्क क्वेश्चन है जो आपको खुद से ट्राई करना है। ठीक है, और हम जो है बच्चों अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, फाइनली एल्कीन से रिलेटेड क्या केमिकल रिएक्शंस होती हैं, क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, उसकी हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो आप नेक्स्ट अब यहाँ पर जो है इसके ऊपर आ गए हैं। Uh, next and the last topic for today's, uh, lecture is alkenes की केमिकल रिएक्शंस। ठीक है जी, चलो इसको अब हम जल्दी से यहाँ पर करते हैं। सो, अगर हम देखें बच्चों हमारे पास एल्कीन्स का पहला reaction and most commonly used reaction is reduction through hydrogen. Alkene को आप हाइड्रोजन की प्रेजेंस में P D P T N I से एल्केन्स बनाते हो, ये हमने एल्केन की प्रिपरेशन में भी देख लिया। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट हमारे पास है जब हम एल्कीन्स का हेलोजिनेशन करते हैं। अब देखो आपने एल्कीन ली, कोई भी डबल बॉन्ड आपके पास है उस पर आप बी आर टू या सी एल टू अगर रखते हो सी सी एल फोर की प्रेजेंस में, तो इस तरीके से बच्चों आपके हेलोजेंस यहाँ पर लग जाते हैं। इस रिएक्शन में एक बात अपने को ध्यान रखनी है, क्या, कि यहाँ पर इंटरमीडिएट भी बनता है, और वो इंटरमीडिएट आपका किस तरीके से होता है, वो इंटरमीडिएट आपका कुछ इस तरीके से होता है कि इन दोनों की प्रेजेंस में आपके पास सी सी बी आर प्लस ये बच्चों यहाँ पर होगा, और फिर आपके पास क्या होगा, एक और बी आर माइनस यहाँ पर आएगा, एक और बी आर माइनस आएगा इस तरीके से, और वो आपका इस तरीके से फाइनल प्रोडक्ट जो है वो देता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है क्या कि यहाँ पर आपके पास, अ, जो है इंटरमीडिएट बच्चों यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। और उसी के साथ याद रखिएगा कि ब्रोमीन की एल्कीन्स के साथ रिएक्शन, ब्रोमीन्स की एल्कीन के साथ जो रिएक्शन होती है, it is also used as a test for alkenes. Because क्या होता है, ब्रोमीन जो होता है बच्चों अपने पास वो ब्राउन कलर का होता है, ब्रोमीन अपने पास ब्राउन कलर का है, हमने किसी एल्कीन के ऊपर डाला और वहां पर ब्रोमीन जो है अगर वो रिएक्ट कर जाता है तो वो बच्चों अपने पास क्या हो जाता है, कलरलेस हो जाता है।
ठीक है, so this reaction is used as a test for unsaturation. High weightage topic कौन से हैं Chemistry के अंदर, इसके ऊपर एक आपकी वीडियो जो है बच्चों हमने बना रखी है, ठीक है। इनफैक्ट दो वीडियो यहाँ पर हैं। पहला वीडियो आपके पास 99 परसेंटाइल कैसे क्रैक करें उसको जो है हमारी प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देख लीजिए। वहाँ पर आपको फिजिक्स, Chemistry, मैथ्स तीनों के हाईएस्ट वेटेज टॉपिक जो है वो मिल जाएंगे। सेकंड बच्चों मैंने भी आपको बताया है, ठीक है, इंडिविजुअली कि आपको किस तरीके से जो है प्रिपरेशन में आपको Chemistry का जो है, अ, ध्यान रखना है, कौन से आपके टॉपिक ध्यान रखने हैं, तो मेरा आपको इंडिविजुअल यहाँ पर भी यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोनों को आप जल्दी से देख लीजिए, दोनों आपके जो लेक्चर्स हैं, है ना, तो आपको दोनों से पता लग जाएगा कौन टॉपिक पे सबसे ज़्यादा आपको फोकस यहाँ पर करना है, ठीक है भाई। चलिए बच्चों, ये हमारे पास सेकेंडरी रिएक्शन हो गई। देखिए प्रोपीन के ऊपर अगर मैं Cl2 डालूंगा तो दो Cl मेरे यहाँ पर लग जाएंगे, वन कॉमा टू डाइक्लोरोप्रोपेन इस तरीके से मेरे पास यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। नेक्स्ट है बच्चों हाइड्रोजन हैलाइड्स का addition, that is H C L, H B R, H I. तो H C L, H B R, H I जो होते हैं बच्चों हमारे पास, ये किस तरीके से ऐड होते हैं इसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर एडिशन के अंदर क्या रहेगा, एडिशन के अंदर हमारे पास ध्यान रखिएगा कि दो चीजें हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। पहला क्या है, पहला ये है कि सपोज मेरे पास एक सिमेट्रिकल एल्कीन हो, ठीक है। पहला मेरे पास हम बोल रहे हैं कि मेरे पास एक सिमेट्रिकल एल्कीन है। सिमेट्रिकल एल्कीन का क्या मतलब है बच्चों, कि दोनों अपने पास ये जो कार्बन है डबल बॉन्ड वाले, इन पे सेम ग्रुप्स अगर लगे हुए हैं, अगर इस पे आप जैसे H B R, H I या एच सी एल डालते हैं तो क्या होता है, आपके पास आइदर ऑफ द कार्बन पे आप बोल सकते हो कि बी आर जो है वो आके लग गया या आई आके लग गया, राइट। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है, यस, ये बात समझ में आई। हमारे पास अगर सिमेट्रिकल एल्कीन है तो आइदर पे हो सकता है, है ना। अ, यहाँ पर जो है बस ये एल्कीन का ही बस लास्ट टॉपिक है अपने पास, है ना, ये खत्म होते ही अपने पास, है ना, लेक्चर खत्म। तो अब देखो अपने पास यहाँ पर इस तरीके से एडिशन होता है। अब अगर हमारे पास एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन है जहां पर दो कार्बन्स पे अलग-अलग ग्रुप लगे हुए हैं, जैसे ये दो कार्बन है डबल बॉन्ड वाले, इस पे सी एच थ्री और इस पे एच है, ठीक है, तब हमें बच्चों क्या देखने को मिलेगा कि अपने पास ये वाला प्रोडक्ट भी बन सकता है जिसमें इस वाले कार्बन पे जिस पे सब्स्टिट्यूशन है उस पे बी आर लगे और एच जो है वो इस पे लग जाए, या फिर उल्टा भी हो सकता है कि बी आर अपने पास यहाँ लगे और एच अपने पास यहाँ लगे। दो पॉसिबिलिटी अपने पास हो सकती है। नाउ ये आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलती है। अच्छा ऐसा क्यों बोल रहे हो बेटा, यहाँ पर जल्दी से बताइए मेरे को। तो ये जो है अपने पास बच्चों फर्स्ट प्रोडक्ट बनेगा कि सेकंड प्रोडक्ट बनेगा, ये हमें कैसे पता लगता है, इस चीज को हमें समझना पड़ेगा।
तो ये जो हमारे पास किस तरीके से प्रोड्यूस होता है इसको हम मार्कोवनिकॉफ रूल के नाम से जानते हैं। मार्कोवनिकॉफ रूल बच्चों हमें क्या बोलता है कि देखिए यहां पर आपके पास जो मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन है उस पे ब्रोमीन का लगना ज्यादा प्रेफर्ड है। अब इसका रीजन क्या होता है उसको आप इस तरीके से देख सकते हो। देखिए एच बी आर जो है वो H प्लस और बी आर माइनस देता है, सिंपल सी बात है, एसिड है हमारे पास। नेक्स्ट चीज बच्चों हमारे पास क्या है कि यार ये जो C S three C double bond C S पे जब H प्लस आके लगेगा, ठीक है, तो क्या होगा, दो तरह के कार्बोकेटाइन क्रिएट हो सकते हैं। सपोज इस कार्बन पे H लगे तो ये कार्बोकेटाइन बन जाएगा, है ना, बीच वाले कार्बन पे अगर हाइड्रोजन आ गया तो इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, है ना। किस तरीके से कि यहाँ पर सपोज मैं बोल रहा हूँ कि मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन का H प्लस यहाँ चला गया तो यहाँ कार्बोकेटाइन आएगा। और अगर मेरे पास इस कार्बन पे H प्लस आके लगे तो बीच वाले कार्बन पे मेरे पास कार्बोकेटाइन आएगा, ठीक है। अब क्या होगा कि अब नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास, नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास बी आर माइनस आ रहा है। अब ध्यान से देखो कि बच्चों हमारे पास ये बीच वाला कार्बोकेटाइन ज्यादा स्टेबल होता है, तो इसलिए बी आर माइनस ये बीच वाले कार्बन पे आके आपको मेजर प्रोडक्ट यहां पर देता है। That is your Markovnikov rule. Markovnikov rule जो है वो ये बोलता है कि आपके जनरली इस तरह के एडिशंस में मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे जो है आपका बी आर या आई या सी एल आना प्रेफर्ड होता है, ठीक है। और एंटी मार्कोवनिकॉफ रूल बच्चों क्या होता है कि अगर मैं एच बी आर का एडिशन, अगर मैं एच बी आर का एडिशन बच्चों किसी परऑक्साइड की प्रेजेंस में कराऊं, ध्यान से देखो, किसी परऑक्साइड की प्रेजेंस में, तो परऑक्साइड की प्रेजेंस में बच्चों जब यहां पर ये एडिशन होता है तो आपके पास मेजर प्रोडक्ट जो होता है उसमें लेस सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे बी आर आता है, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है ये भी हम मैकेनिज्म के थ्रू समझ सकते हैं। Let's understand. तो पहले वाला मैकेनिज्म जो था वो कार्बोकेटाइन वाला था, ये वाला जो मैकेनिज्म है उसको ढंग से आराम से देखते जाओ, बस जल्दी जल्दी समझ में आ जाएगा, है ना, आराम से समझ में आ जाएगा, जल्दी जल्दी देखते जाओ। तो होता क्या है इसके अंदर कि बच्चों ये जो हमारे पास परऑक्साइड होता है जिसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड होते हैं, ये इस तरीके से रेडिकल अपना क्रिएट करता है। तो ये जो रेडिकल हैं ये एच बी आर के साथ ध्यान से देखो बी आर रेडिकल क्रिएट करते हैं। क्या क्रिएट करते हैं? रेडिकल्स क्रिएट करते हैं, ठीक है। अब जो हमारे पास यहां पर बी आर रेडिकल है, ठीक है, जो हमारे पास बी आर रेडिकल है वो बच्चों क्या करता है, वो आपके पास इस तरीके से रिएक्शन के अंदर, है ना, इस तरीके से रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। और ध्यान से देखना, ये भी ध्यान रखना बच्चों कि C six H five radical ये जो आपका क्रिएट होगा ये सी सिक्स एच सिक्स भी बना लेता है। अब जो बी आर रेडिकल है वो आपके पास डबल बॉन्ड पे आता है, ठीक है, मैकेनिज्म जो है इसका ध्यान से सुन लो क्यों होता है कि बी आर रेडिकल जो है अटैक कर रहा है। पहले क्या कर रहा था, H प्लस अटैक कर रहा था, अभी बी आर रेडिकल अटैक कर रहा है। तो इसलिए बच्चों हमारे पास जब इन, जो ये हमारे पास इंटरमीडिएट बनता है उस इंटरमीडिएट में ये वाला इंटरमीडिएट प्रेफर्ड होता है जिसमें बी आर साइड में रखता है और एच रेडिकल हमारे पास, सी रेडिकल हमारे पास बीच में आ रहा है। ठीक है, ये डिफरेंस हो गया। पहले में कार्बोकेटाइन बन रहा था H प्लस आने की वजह से, सेकंड में इंटरमीडिएट रेडिकल बन रहा है बी आर आने की वजह से, एंड ये बीच वाला ज्यादा स्टेबल होता है। ठीक है, बीच वाला हमारे पास ज्यादा स्टेबल होता है। तो इसी की वजह से हमारे पास जो फाइनल प्रोडक्ट है उस फाइनल प्रोडक्ट में अब हमारे पास ये प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट होगा, जबकि ये प्रोडक्ट माइनर प्रोडक्ट होगा। ये बच्चों हमारे पास रीजनिंग है कि एच बी आर को अगर मैं यहाँ पर परऑक्साइड की प्रेजेंस में कराऊं तो हमारे पास क्या होता है बच्चों, जो ये वाला हमारे पास एंटी मार्कोवनिकॉफ प्रोडक्ट है, एंटी मार्कोवनिकॉफ प्रोडक्ट वो देखने को मिलता है। ध्यान रखना बच्चों, एच सी एल की प्रेजेंस में, एच सी एल में इस तरह का आपके पास एंटी मार्कोवनिकॉफ प्रोडक्ट, या बोल सकते हैं खराश इफेक्ट, इसको खराश इफेक्ट भी बोलते हैं, परऑक्साइड की प्रेजेंस में एच बी आर का एंटी मार्कोवनिकॉफ प्रोडक्ट। ध्यान रखना एच सी एल की प्रेजेंस में नहीं होता है ना, बिकॉज एच सी एल का बॉन्ड स्ट्रांग होता है। और ध्यान रखना एच आई जो है वहां पर भी परऑक्साइड इफेक्ट काम नहीं करता। अगर आप एच सी एल और एच बी आर को ऐड भी कराते हो एल्कीन पे in presence of what, in presence of peroxide, तो वो मोर सब्सटीट्यूटेड पोजीशन पे ही आके सी एल और बी आर लगाते हैं, मोर सब्सटीट्यूटेड पोजीशन पे लगाते हैं। चलिए कुछ और रिएक्शन में जो हमारे पास है, जैसे एल्कीन है उस पर अगर मैं सल्फोनेशन कराना चाहूँ तो मेरे पास इस तरीके से सल्फोनेशन जो है वो हो जाता है, है ना। इसमें क्या हो रहा है कि मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे S O three H group ये आके मेरे पास लग जाता है। फिर बच्चों अगर मैं वाटर को ऐड कराना चाहूँ तो ये मेरे पास क्या होता है, H प्लस की प्रेजेंस में होता है और मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे मेरे पास OH लग जाता है। सेम आपका मैकेनिज्म कि आपके पास यहाँ पर जो है कार्बोकेटाइन वो यूज हो रहा है, ठीक है। तो मैकेनिज्म आपका वही रहेगा कि आपके पास H प्लस आया है ना, कार्बोकेटाइन आपके पास मोर सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे आया, ठीक है। फिर आपके पास यहाँ पर H2 आया, ठीक है, और OH जो है वो आपके पास बीच में आके लग गया। इसके अलावा बच्चों हमें और क्या रिएक्शन देखने को मिलती है, आप देख सकते हो। अगर डबल बॉन्ड पे हम के एम एन ओ फोर डालते हैं तो इस तरीके से ओ एच ओ एच हमारे पास लग जाते हैं, इसको बेयर्स रिएजेंट बोला जाता है और ये लो टेम्परेचर पे हमारे पास होता है, ठीक है, यस। अगर हमारे पास डबल बॉन्ड पे के एम एन ओ फोर डाला जाता है तो it is also used as a test for unsaturation, ठीक है, इसको अनसैचुरेशन का टेस्ट भी जो है वो बोला जाता है। नेक्स्ट चीज बच्चों हमारे पास क्या है कि अगर डबल बॉन्ड पे K M N O four H plus डाला जाए बट हीट करके, है ना, थोड़े हाई टेम्परेचर पे, तो हमें क्या देखने को मिलता है कि यार ये बॉन्ड इस तरीके से ब्रेक हो जाता है और यहां पर ये दोनों कार्बन जितने मैक्सिमम ऑक्सीडाइज हो सकते हैं वो हो जाते हैं।
ठीक है, मैक्सिमम ऑक्सीडाइज। जैसे ये वाला कार्बन अगर मैक्सिमम ऑक्सीडाइज करो तो CO2 बन जाता है। कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन आपका ब्रेक नहीं होता, carbon single bond carbon break नहीं होगा, उसके अलावा जितना मैक्सिमम पॉसिबल ऑक्सीडेशन है वो हो जाएगा। इसके ऊपर ऑक्सीडेशन रिडक्शन की रिएक्शन भी जो है वो भी बच्चों हम सीखेंगे। जैसे आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि यार यहाँ पर K M N O four H plus डालोगे तो कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन नहीं ब्रेक होगा, तो ये वाला कार्बन आपका सी ओ एच के अंदर जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके ऊपर बहुत अच्छा हमारे पास जो है पूरा का पूरा टॉपिक आता है ये। नेक्स्ट है बच्चों डबल बॉन्ड पे ओजोनोलिसिस रिएक्शन क्या होती है। ठीक है, यहाँ पर बच्चों आपका जेड एन एच टू की प्रेजेंस में इस तरह का ऑक्सीजन यहाँ पर आके लग रहा है, बिल्कुल वही बात हो रही है, ये आपका टूटा, यहाँ डबल बॉन्ड हो, यहाँ डबल बॉन्ड हो, ठीक है, ये हमारे पास क्रिएट हो जाता है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास पॉलीमराइजेशन ऑफ एल्कीन, कि अगर आप एल्कीन्स को हाई टेम्परेचर प्रेशर कैटलिस्ट की प्रेजेंस में रखते हैं तो आपके पास इस तरीके से पॉलीमराइजेशन होता है। एंड पॉलीमराइजेशन जो है हमारे पास वो एक ऐसी रिएक्शन है जो कि पॉलीमर्स जब हम चैप्टर देखेंगे तो और ज़्यादा हमारे लिए है ना वहाँ पर यूजफुल होती है, समझना। पॉलीमर्स का यूज जो है जैसे हमने बताया पॉलीमर्स का पूरा पूरा चैप्टर जो है बच्चों हमारे पास है। ठीक है, फाइनली बच्चों आपके पास यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को जैसे आप यूज कर सकते हो कि विच कौन से वाले कंपाउंड में आपके पास डीकलरेशन जो है वो हो जाएगा। तो आप जानते हो कि एल्कीन्स के अंदर बच्चों हमारे पास जो है वो डीकलरेशन हमें देखने को मिलता है, है ना। बहुत सिंपल सा अपने पास ये सारे टॉपिक्स हैं। एंड कुछ और बच्चों यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन है, इनको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, और फाइनली आपको बता देता हूँ कि और ज़्यादा जो है अगर आप चाहते हैं प्रैक्टिस तो आपको क्या करना है, embibe की ऐप जो है उस पर आप जाके डाउनलोड करके, है ना, बहुत सारे आपके पास क्वेश्चंस अवेलेबल है, अपने अकॉर्डिंग जो है कर सकते हैं। ध्यान रखना आज हमने एल्कीन्स और एल्कीन्स ही कवर करा है, एल्काइंस की सारी रिएक्शन, एरोमेटिक कंपाउंड्स की रिएक्शन, ये सब हम जो है नेक्स्ट क्लास के अंदर कवर करने वाले हैं। तो नेक्स्ट क्लास के लिए रेडी रहिएगा। एंड अभी तक जितना भी पढ़ा है उसको ज़रूर रिवाइज कर लीजिए और उसकी प्रैक्टिस जो है वो अपने embibe ऐप से ज़रूर कर लीजिए, बहुत ज़रूरी है, बहुत बहुत ज़रूरी है आपके पास ये सब करना। ठीक है, तो चलिए आज के लिए बच्चों हम यहाँ पर क्लास एंड करते हैं। Bye everyone.
Keep imbibing. We believe in you.